हाँ जी, <clears throat> good morning, sorry good afternoon. Break के बाद आपका स्वागत है और अब हम कर रहे हैं Advanced Capital Budgeting का MARATHON। तो MARATHON जो चल रहा है, आपकी मर्जी है, आप खुद से भी कर सकते हो Advanced Capital Budgeting, कुछ विशेष नहीं है। क्या पढ़ना आपको मालूम है, बेसिक्स पक्का हम यहाँ नहीं पढ़ेंगे, हमारे सिलेबस में नहीं है, ठीक है। और सिलेबस में होता तो भी हम नहीं पढ़ते क्योंकि यार बेसिक्स क्लास के लिए ठीक है। एडजस्टेड प्रेजेंट वैल्यू एपीवी के लिए बच्चे बहुत परेशान हैं कि सर एपीवी के क्वेश्चंस करवाइए भैया। एपीवी सिर्फ थियरी टॉपिक डाला गया है, पर मैं ये नहीं कह सकता कि क्वेश्चन नहीं आ सकता, उसके लिए मैंने एक क्वेश्चन करवा दिया, पर वो रिवीजन के लिए बनता नहीं। मतलब टोटल मिलाकर हमें तीन टॉपिक पे ध्यान देना, एक inflation in capital budgeting, ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Risk Analysis in Capital Budgeting, इसमें सब है, और एक है रिप्लेसमेंट डिसीजन, बस और कुछ नहीं करना। ओके, फिर भी एपीवी का किसी को डर लग रहा है तो एक क्वेश्चन है वो मैंने करवा रखा है, आप उसे देख लोगे, बात खत्म। ओके सर, तो पहले हम inflation in capital budgeting खत्म करेंगे कि yes. Inflation in capital budgeting में हमने क्या सीखा? अभी तक इन्फ्लेशन नहीं होता था तो जो कैश फ्लो दिया रहता था उसको बोलते थे हम रियल कैश फ्लोस, और उसको हम डिस्काउंटिंग कर जिससे करते थे वो उसको हम रियल डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करते थे। पर जबकि इन्फ्लेशन पिक्चर में आया है तो आप रियल कैश फ्लो को कन्वर्ट कर सकते हो nominal cash flow including inflation. Nominal cash flow मतलब इन्फ्लेशन इंक्लूड करके, और रियल डिस्काउंटिंग रेट को आप नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट में कन्वर्ट कर दीजिए और एनपीवी निकाल लीजिए। बस पहले ये होता था, अब ये होगा। शर्त एक ही है, शर्त, और शर्त क्या है सर? एक रियल कैश फ्लो को रियल डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करना और नॉमिनल कैश फ्लो को नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करना। सर तो नॉमिनल कैश फ्लो कैसे निकाला जाता है? सिंपल है, रियल कैश फ्लो में इन्फ्लेशन ऐड कर देंगे, हर साल पर एनम है सेकंड ईयर का, तो उस हिसाब से। और सर जैसे ये है, मुझे बताइए सर नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट कैसे निकाला जाता है? फैक्टर इंटू फैक्टर, ज़्यादा कहानी नहीं सुना रहा हूँ, फैक्टर इंटू फैक्टर होगा। मतलब सर दस परसेंट है रियल रेट और पाँच परसेंट है इन्फ्लेशन, तो one point one zero factor into one point zero five minus one into hundred, तो सर fifteen point five percent. That's it. तो फैक्टर इंटू फैक्टर, बस इतना याद रखना है। ओके सर, जैसे रियल डिस्काउंटिंग रेट है, इन्फ्लेशन है, फैक्टर इंटू फैक्टर किया तो ये आ गया। और सर अगर हमको इन्फ्लेशन हटाना है, नॉमिनल है इसमें तो इन्फ्लेशन जोड़ हटाना, हटाना है तो डिवाइड होगा, जोड़ना है तो मल्टीप्लाई होगा, हटाना है तो डिवाइड होगा। ओके सर, तो हमारा कॉन्सेप्ट बस एक ही बेसिस पर है, रियल कैश फ्लो को रियल डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करके एनपीवी निकाल लीजिए, या नॉमिनल को नॉमिनल से क्वेश्चन बताएगा, या तो क्वेश्चन कुछ ऐसे रास्ते देगा कि हमको समझ में आ जाएगा कि हमको क्या करना है।
एग्जाम्पल ले लिया एक, सर एग्जाम्पल की ज़रूरत नहीं भाई, कर लो ना यार, कितना टाइम लगेगा, दो मिनट में काम हो जाएगा। एक लाख रुपए प्रोजेक्ट में लगाना, कैश फ्लो दिया है, ये रियल कैश फ्लो क्योंकि इन्फ्लेशन नहीं है बोल रहा है, एज्यूमिंग नो इन्फ्लेशन। एनपीवी निकालना तो एनपीवी तो बच्चा भी निकाल लेगा। ये जो कैश फ्लो ये कौन सा है सर, ये जो कैश फ्लो है ये रियल कैश फ्लो है, रियल। और ये कैश फ्लो कौन सा है सर, रियल डिस्काउंटिंग रेट है क्योंकि इन्फ्लेशन ही नहीं है। चलो इन्फ्लेशन डालते हैं और इन्फ्लेशन का रेट है मान लो पाँच परसेंट, तो पहले साल जो सत्तर हज़ार था उसको पाँच परसेंट से बढ़ाओ सर, सत्तर हज़ार प्लस पाँच परसेंट सेवेंटी थ्री फाइव हंड्रेड पहले साल का नॉमिनल कैश फ्लो। अब दूसरे साल पचास हज़ार है ना, तो दो बार पाँच परसेंट पाँच परसेंट होगा। ये जो है ये तो आज की परचेसिंग पावर के पा, पावर पैरिटी के हिसाब से आज की परचेसिंग पावर वैल्यू है। ओके, मैं कह रहा हूं कि दो साल बाद कितना हो जाएगा सर, पाँच परसेंट प्लस पाँच परसेंट, ठीक है सर, याद रखना ऐसा। और सर तीसरे साल का चालीस हज़ार प्लस पाँच परसेंट प्लस पाँच परसेंट प्लस पाँच परसेंट ये आ गया। This is the nominal cash flow. और नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट निकाला वन पॉइंट वन जीरो वन, तो सर फिफ्टीन पॉइंट फाइव आए। और नॉमिनल कैश फ्लो को नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग किया तो एनपीवी आ गया। और एक ये तरीका था सर, या तो हम फैक्टर से भी हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, that's it. Question number forty four, अगर देखोगे तो कुछ है नहीं है, कैश फ्लो दिया है और तीस चालीस तीस, और ये जो प्रोजेक्ट में है the above cash flow has been expected price after recognising inflation. Sir ये इन्फ्लेशन के बाद का है, मतलब ये नॉमिनल कैश फ्लो है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया है टेन परसेंट और इन्फ्लेशन का रेट अलग से दिया है पाँच परसेंट अलग से। सर ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल जो है ये नॉमिनल है या रियल है? भाई साहब इन्फ्लेशन का रेट अलग से दिया है ना, तो फिर मैं मान के चल रहा हूँ कि यार ये रियल है क्योंकि नॉमिनल दिया है तो इसमें भी हम नॉमिनल बना लेंगे। तो मैंने इसको नॉमिनल बनाया और सीधा आंसर निकाला। टेबल बनाओ ना बनाओ आपका प्रॉब्लम। ओके, क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स पढ़े कि एक बार? यस सर। देखा सर के एल एम को पंद्रह लाख रुपया न्यू प्रोजेक्ट में लगाना है, लाइफ है तीन साल, सैल्वेज वैल्यू है जीरो, डेप्रिसिएशन है पाँच लाख रुपए पर एनम, ठीक है। और रेवेन्यू दे रखा है, रेवेन्यू दस लाख, तेरह लाख और चौदह लाख, और कॉस्ट दे रखा है पाँच लाख, छः लाख, छः लाख पचास हज़ार, ठीक है। इसमें इग्नोरिंग इन्फ्लेशन है सर, तो ये जो है ये है रियल कैश फ्लोज। टैक्स का रेट है पैंतीस प्रतिशत, कॉस्ट ऑफ कैपिटल है फोर्टीन परसेंट। अब बोलो सर ये नॉमिनल है कि रियल है, देखते हैं ना आफ्टर द इन्फ्लेशन रेट। अब यार इन्फ्लेशन रेट हर साल का अलग अलग दिया है और रेवेन्यू का अलग दिया, कॉस्ट का अलग दिया है। बात समझने की कोशिश करना। अगर आप कह रहे हो कि ये रियल डिस्काउंटिंग रेट है, चलो रियल है, तो कौन सा वाला इन्फ्लेशन यूज करोगे, ये वाला कि ये वाला? बात बिल्कुल सिंपल से है। ये जो कॉस्ट ऑफ कैपिटल दिया है ये नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट है। सर कैसे पता लग रहा है?
पहली बात, इस क्वेश्चन को रियल के बेसिस पे कर ही नहीं सकते, क्योंकि हर दोनों में रेवेन्यू में इन्फ्लेशन अलग है, कॉस्ट में इन्फ्लेशन अलग है, रेवेन्यू में इन्फ्लेशन हर साल का अलग है, कॉस्ट का अलग है, तो आपको इस क्वेश्चन को इन्फ्लेशन को कंसीडर करके ही करना पड़ेगा। इन्फ्लेशन आपको कंसीडर करना है। दूसरा है, ये डिस्काउंटिंग रेट रियल है, क्योंकि पिछले क्वेश्चन में तो आपने रियल मान लिया था, बट ये पिछले क्वेश्चन में एक ही इन्फ्लेशन रेट था, यहाँ इन्फ्लेशन रेवेन्यू का अलग है, कॉस्ट का अलग है, तो कैसे करोगे? और साथ में फैक्टर भी दे दिया है, फैक्टर दिया तो फिर ये नॉमिनल ही होगा। ठीक ठीक है सर, बात समझ में आ गई। अब करना क्या है क्वेश्चन में, करना कुछ नहीं है, बढ़ाना है सेल्स रेवेन्यू। अब ध्यान से देखना, दस लाख दिख रहा है, जी सर दस लाख दिखाई दे रहा है, तो उसको नौ परसेंट से बढ़ाया पहले साल, तेरह लाख पहले साल नौ परसेंट, फिर आठ परसेंट। याद रखना ये अच्छा क्वेश्चन है, आने के थोड़े बहुत चांसेस बनते हैं। तो चौदह लाख, फिर नौ आठ छः, नौ आठ छः, ये आ गया nominal cash flow. Cost cash flow नहीं, रेवेन्यू आ गया नॉमिनल। कॉस्ट पाँच लाख दस परसेंट, फिर कितना है सर, फिर है छः लाख दस परसेंट नौ परसेंट, फिर साढ़े छः लाख दस नौ सात, ठीक है। और रेवेन्यू में से कॉस्ट माइनस करोगे तो सी एफ बी टी आ गया, सी एफ बी टी सबको मालूम है। डेप्रिसिएशन माइनस करोगे, डेप्रिसिएशन पर इन्फ्लेशन का कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, तो सर डेप्रिसिएशन तो एक जैसा रहेगा। तो सर पीबीटी आ गया, टैक्स माइनस किया, सी एफ ए टी सीधा सीधा ले लिया, प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर्स फोर्टीन परसेंट से मैंने डिस्काउंटिंग किया, तो ये एन पी वी आ गया, एन पी वी पॉजिटिव है, प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड। ये क्वेश्चन अच्छा क्वेश्चन है, बस खत्म इन्फ्लेशन। वाह, इन्फ्लेशन में बस इतना ही था। और सर इन्फ्लेशन ऑलरेडी आपका सी इंटर में पड़ा हुआ है, तो मैं इस पे ज़्यादा टाइम आपका बर्बाद नहीं करूंगा। अब बात करते हैं risk analysis in capital budgeting. इसमें स्टैटिस्टिकल टेक्निक है, कन्वेंशनल टेक्निक्स हैं एंड अदर टेक्निक्स हैं। स्टैटिस्टिकल टेक्निक्स में हमें क्या सीखने को मिलता है भैया? रिस्क का मतलब होता है स्टैंडर्ड डेविएशन। आप एनपीवी अलग अलग सिनारियो के बेसिस पर आप एनपीवी निकालिए। हाँ सर एनपीवी निकल गया, पर यार एनपीवी कम भी हो सकता है, ज़्यादा भी हो सकता है, तो स्टैंडर्ड डेविएशन निकालिए और ऐसा प्रोजेक्ट कीजिए जिसमें कम स्टैंडर्ड डेविएशन है और एनपीवी ज़्यादा है। अगर कॉन्फ्लिक्ट आता तो सीवी के बेसिस पे डिसीजन देंगे। बिल्कुल सीए इंटर चल रहा है। आओ देखिए, मैं सीधा क्वेश्चन ही देख रहा हूँ, इसमें कुछ करवाने वाली बात नहीं। अगर देखोगे तो एक प्रोजेक्ट में छत्तीस हज़ार रुपये लग रहा है, एक प्रोजेक्ट में तीस हज़ार रुपये लग रहा है। और एनपीवी, एनपीवी आ सकता है पंद्रह हज़ार, बारह हज़ार, मतलब चार अलग अलग सिनारियो से एनपीवी निकाला है और प्रोबेबिलिटी दिया। एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना सर प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके एक्सपेक्टेड एनपीवी निकल जाएगा। रिस्क निकालना है, that is standard deviation, तो टेबल तो बनाना पड़ेगा। यस, इस बार पोर्टफोलियो में परसेंटेज में होता था, इसमें रुपीस में होगा। ओके, तो मैंने एक्स लिखा, ये तो आपको पता है सर। हाँ सर, स्टैंडर्ड डेविएशन हमको निकालना नहीं आएगा क्या? और फिर ये आ गया फोर फोर फाइव जीरो और इसका आ गया थ्री सेवन नाइन फाइव।
ओके, तो एक्सपेक्टेड एनपीवी दोनों का कितना आया था सर? नौ हज़ार। तो नौ हज़ार एनपीवी आया था। देखो नौ हज़ार, नौ हज़ार, इसका स्टैंडर्ड डेविएशन दोनों में एनपीवी सेम है, पर इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन कम है, तो हमको ये प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए। इसमें एनपीवी बराबर है पर रिस्क भी तो कम है। हालांकि चाहो तो आप सीवी निकाल सकते हो, और सीवी निकाला है मैंने, ये सीवी निकाला है और सीवी के बेसिस पे मैंने डिसीजन भी लिखा है। सीवी मतलब standard deviation divided by X bar. और इसके बाद कौन सा प्रोजेक्ट करना चाहिए, तो वो यहीं से समझ में आ गया, जिसका सीवी कम है वो प्रोजेक्ट करना चाहिए। ओके, पीआई निकालना तो पीआई निकालते, पीआई का फॉर्मूला होता है PVCI minus divided by PVCO. तो सर ये है छत्तीस हज़ार और सर छत्तीस हज़ार प्लस नौ हज़ार, एनपीवी पॉजिटिव है ना यार, तो ये नौ हज़ार एनपीवी है, तो ये आ गया मेरा, और इसके हिसाब से मैं पीआई निकाल लूँ। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, इस क्वेश्चन में थोड़ी सी दिक्कत है। इस क्वेश्चन में प्रोजेक्ट में, ये क्वेश्चन थोड़ा सा रटने वाला क्वेश्चन है। पाँच लाख प्रोजेक्ट में पैसा लगा और बोले पाँच साल लाइफ है और हर साल कैश फ्लो आएगा छः लाख, चार लाख, दो लाख, ठीक है भाई। और प्रोजेक्ट बी में आएगा पाँच लाख, चार लाख, तीन लाख, और प्रोबेबिलिटी दिया हुआ है, तो प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या ये एनपीवी नहीं दिया, एक्सपेक्टेड, तो क्या एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकल जाएगा? यस सर, चार लाख रुपया पर एनम। तो फिर तो एनपीवी भी निकल सकता है, चार लाख रुपए पर एनम, सात परसेंट से डिस्काउंटिंग या माइनस पाँच लाख, तो ग्यारह लाख चालीस हज़ार, ठीक है। ऐसे किसका निकालोगे मैं? ऐसे प्रोजेक्ट बी का निकल जाएगा, ऐसे प्रोजेक्ट बी का निकल गया चार लाख। अब सवाल क्या है? सवाल है कि इसने बोला है कि इसके which project should be accepted, तो आईसीएआई ने इसने स्टैंडर्ड डेविएशन भी निकाला है, और स्टैंडर्ड डेविएशन मालूम है किसका निकाला है? कैश फ्लो का निकाला है। दोनों में एनपीवी बराबर है, एनपीवी मेरे ख्याल से दोनों में बराबर आ रहा है, ग्यारह लाख चल देख लेना, पर इसमें स्टैंडर्ड डेविएशन कैश फ्लो का निकाला, यही रटने वाली चीज़ है, कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला है ना। ऐसे प्रोजेक्ट बी का कर लेना। कन्वेंशनल टेक्निक एक है आरएडीआर और एक है certainty equivalent approach. Certainty RADR क्या बोलता है? आरएडीआर बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट बोलता है कि सुनो भाइयों, अगर प्रोजेक्ट रिस्की है, एक प्रोजेक्ट जो है वो है रिस्क है, रिस्क, एक प्रोजेक्ट जिसमें कम रिस्क है, तो यार आप दोनों में जो डिस्काउंटिंग करोगे कैश फ्लो को, क्या एक ही रेट से डिस्काउंटिंग करोगे? गलत है ना यार ये तो। और आप खुद लोगों से पैसा लोगे तो सिंपल से सर कहानी मत समझाओ, सीधा बोलो। सीधा ये है कि जिसमें रिस्क ज़्यादा है उसमें डिस्काउंटिंग रेट ज़्यादा आएगा, जिसमें रिस्क कम है उसमें डिस्काउंटिंग रेट कम आएगा। ये बोलता है कौन? आरएडीआर। और डिस्काउंटिंग रेट कैसे डिसाइड होगा? या तो कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन के हिसाब से डिसाइड होगा, जिसमें कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ज़्यादा, ज़्यादा तो वो ज़्यादा रिस्की। तो जिसका ये प्रोजेक्ट की बात करो, एक्स दो लाख दस हज़ार लग रहा है, पाँच साल लाइफ है, हर साल कितना आएगा सत्तर हज़ार। डिस्काउंटिंग किससे करे, तो बोले वन पॉइंट टू के सामने देखो क्या है, वन पॉइंट टू के नाम सामने है सोलह परसेंट, तो बोले सोलह परसेंट से डिस्काउंटिंग करोगे और ये वाला फैक्टर है, तो सीधा उठाओगे सत्तर हज़ार into three point two seven four minus दो लाख दस हज़ार, तो एन पी वी आ जाएगा वन नाइन वन एट जीरो। ऐसी पॉइंट एट तो डिस्काउंटिंग रेट कम आ जाएगा। ये है आर ए डी आर, तो क्वेश्चन शायद ही आएगा। क्वेश्चन ये सब सी एंटर के क्वेश्चन चल रहा है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, बोले सर न्यू प्रोजेक्ट है, ठीक है, तीन प्रोजेक्ट है P one P two P three, और पी वन में पंद्रह लाख रुपया लग रहा है और हर साल इतना आएगा, पी टू में इतना आएगा, पी थ्री में इतना आएगा, और रिस्क इंडेक्स दे दिया है, जिसमें रिस्क इंडेक्स ज़्यादा उसमें, जिसमें रिस्क इंडेक्स ज़्यादा, रिस्क इंडेक्स ज़्यादा उसमें डिस्काउंटिंग रेट ज़्यादा। सी ए पी एम इक्वेशन जैसा काम हुआ, रिस्क इंडेक्स बीटा नहीं है एक्चुअल में, रिस्क इंडेक्स एक अलग चीज़ है, वो अभी यहाँ एक्सप्लेन नहीं कर सकते। तो सर लगाया आर एफ मालूम है, यस दस, आर एफ है दस, वो मैं एक्सप्लेन किया हूँ, कॉपी में देखोगे तो मिल जाएगा दस और पंद्रह माइनस दस। अब पर ज-, हमारा जो प्रोजेक्ट है उसमें पंद्रह, पंद्रह से हम ज़्यादा, देखो वैसे भी तो हमें पाँच परसेंट ज़्यादा चाहिए, पर प्रोजेक्ट वन तो और ज़्यादा रिस्की है, तो भाई इसका वन पॉइंट एट से मैंने मल्टीप्लाई कर, तो इसमें डिस्काउंटिंग रेट कितना लेना पड़ेगा नाइनटीन परसेंट। मतलब sir risk premium into risk index कर रहा है, हाँ जी risk premium into risk index, दस risk premium into risk index, पंद्रह दस इंटू रिस्क प्रीमियम, ठीक है। यहाँ टैक्स रेट को उड़ा देना, टैक्स रेट किसी काम का नहीं है। और फिर इसके हिसाब से हमने एनपीवी निकाला, और एनपीवी जिसमें ज़्यादा आया वो सबसे अच्छा। सर इस क्वेश्चन में तो रिस्क इंडेक्स ही नहीं है, इसमें रिस्क प्रीमियम है, बस रिस्क प्रीमियम है और आरएफ है, तो सर इसमें फोर्टीन परसेंट से हमको डिस्काउंटिंग करना पड़ेगा। हाँ जी, तो वो बोले पहले रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग करो, मतलब सात परसेंट से डिस्काउंटिंग करके एनपी निकालो और फोर्टीन परसेंट से, तो ये तो टाइम पास है, ऐसा क्वेश्चन शायद ही है। Certainty equivalent approach, certainty equivalent approach, इसमें कुछ नहीं करना है। दो प्रोजेक्ट देगा जिसमें कैश फ्लो देगा, कैश फ्लो रिस्की है, यस, उसको हम ऐसे फैक्टर से मल्टीप्लाई कर देंगे दोनों से कि दोनों को हम इक्वल कर दें, इक्विवेलेंट कर दें, और वो भी पक्का पक्का आएगा, सर्टेनिटी हो, और उसको हम रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग कर दें। बिल्कुल सिंपल है, कुछ नहीं करना है। सर समझा कर बताओ कि क्या क्वेश्चन से समझा के बताओ, एग्जाम्पल भी चलेगा। ये एग्जाम्पल, प्रोजेक्ट में पैसा कितना लग रहा है, एक लाख बीस हज़ार, हर साल आएगा अस्सी हज़ार, बयानवे हज़ार, सेवेंटी एट थाउजेंड। क्या पक्का है कि अस्सी हज़ार आएगा? नहीं सर, नहीं पक्का है। पक्का कितना है सर? अस्सी हज़ार का अस्सी प्रतिशत तो आएगा, मतलब सिक्सटी फोर थाउजेंड आएगा।
92 का पॉइंट सेवन ये आएगा और ये आएगा। बस आपको पहले एक्सपेक्टेड कैश फ्लो को इससे मल्टीप्लाई करके आपको ये निकालना है। ये एक बार निकल गया ना भाई तो फिर आपको रिस्क फ्री से, याद रखना सर्टेनिटी इक्विवेलेंट अप्रोच में रिस्क फ्री से डिस्काउंटिंग होगा और एनपीवी निकालना, बात खत्म। कोई दिक्कत? कोई दिक्कत नहीं सर, आगे चल रहे हैं। Question number 24, question number 24 certainty equivalent का है, मतलब सर कैश फ्लो दिख रहा है आपको, कैश फ्लो को मल्टीप्लाई करेंगे सी से तो, अ, सर्टन कैश फ्लो आ जाएगा और डिस्काउंटिंग करेंगे रिस्क फ्री रेट से तो एनपीवी आ जाएगा। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं, ये वाला पॉइंट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। पॉइंट नंबर 2 क्या बोल रहा है? पॉइंट नंबर 2 बोल रहा है अगर हम R A D R use करते हैं, आर ए डी आर क्या बोलता है? आर ए डी आर ये बोलता है जहाँ रिस्क ज़्यादा है वहाँ डिस्काउंटिंग रेट ज़्यादा होगा, ठीक। बोले अगर हम आर ए डी आर ज़्यादा यूज करते तो बताइए किस प्रोजेक्ट को हम ज़्यादा डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करते। भाई साहब यहाँ सर्टेनिटी point eight, point seven, point five है और यहाँ, यहाँ सर्टेनिटी ज़्यादा है, मतलब सर पक्का पक्का है कि यहाँ ज़्यादा आएगा, इसमें कम रिस्क है, दिख रहा है ना यार, ज़्यादा सर्टेनिटी है मतलब रिस्क कम है, इसमें कम सर्टेनिटी है मतलब रिस्क ज़्यादा है, और जिस प्रोजेक्ट में रिस्क ज़्यादा है उस प्रोजेक्ट में आप हायर रेट से डिस्काउंटिंग करेंगे। सर हमें लिखना क्या होगा बेटे? कुछ नहीं लिखना है, आपको लिखना है कि प्रोजेक्ट ए में सर्टेनिटी कम है, it means कि प्रोजेक्ट एम ज़्यादा रिस्की है, और आर ए डी आर ये बोलता है कि जिस प्रोजेक्ट में ज़्यादा रिस्क होता है उसको हम ज़्यादा डिस्काउंटिंग रेट से डिस्काउंटिंग करते हैं। अदर टेक्निक स्टार्ट करते हैं। Security Analysis सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Security Analysis, ठीक है। तो ये वाला जो दिख रहा है ना भाई अदर टेक्निक्स में, ये जो Security Analysis दिख रहा है, मुझे लगता है ये इंपॉर्टेंट है, आने की चांसेस है, गुंजाइश है। तो Security Analysis क्या होता है एक एग्जाम्पल के माध्यम से समझने की कोशिश करेंगे। एग्जाम्पल आपको दिख रहा होगा कैसा बोल रहा है, X Y Z is considering project, project लगाना है, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है 10 लाख, सेलिंग प्राइस है 60, कॉस्ट पर यूनिट है 40, पहले साल 20,000 यूनिट्स, फिर 30,000, फिर 30,000, डिस्काउंटिंग रेट है 10%। आपको सेंसिटिविटी निकालना, आप सेंसिटिविटी का मतलब समझ रहा। अगर मैं मान लेता हूँ सेलिंग प्राइस है 60 और ये है 40 और इतना यूनिट्स है और कोई खर्च नहीं है और एनपीवी निकालूं तो क्या एनपीवी निकल जाएगा? यस, एनपीवी सबको निकालना आता है, कोई शक की बात नहीं है। और एनपीवी आ गया, एनपीवी आ गया, एनपीवी आ गया 310293। यहाँ तो कोई दिक्कत है क्या? नहीं। अब सुनना सेंसिटिविटी क्या है, और एनपीवी पॉजिटिव आया तो क्या हमको प्रोजेक्ट कर लेना चाहिए? हाँ सर कर लेना चाहिए, एनपीवी पॉजिटिव है, पर अभी रुको, कहीं सेलिंग प्राइस आप क्या मान के चल रहे हैं, साठ रुपए। भगवान ना करे जिस प्रोडक्ट को आप प्रोडक्ट को आप साठ रुपए का सोच रहे हैं वो साठ का नहीं बिका, वो कम का बिका तो सोचो ना यार। और, और क्या बोल रहा है, बोले कॉस्ट है हमारा, कॉस्ट पर यूनिट है चालीस, भगवान ना करे cost per unit, unit cost महंगा हो गया तो कॉस्ट लग रहा है ना भाई, कुछ भी हो सकता है यार। तो चलो ना कुछ भी सोच के देखते, एक समय पर एक ही फैक्टर चेंज होता है, this is sensitivity analysis, यही एजम्पशन है। और सेलिंग प्राइस के चेंज होने से सेलिंग पर बुरा बुरा सोचना है, सेलिंग प्राइस के कम होने से क्या एनपीवी पे फर्क पड़ेगा? हाँ जी, कितना फर्क पड़ेगा, कितने परसेंटेज का फर्क पड़ेगा वो निकालना है। यूनिट का कॉस्ट के चेंज होने से क्या एनपीवी पे फर्क पड़ेगा? हाँ सर, कितना फर्क पड़ेगा। वॉल्यूम के चेंज होने से क्या एनपीवी पे फर्क पड़ेगा? यस। आउटले के हो सकता प्रोजेक्ट में हम सोच रहे दस लाख लगेगा पर उससे ज्यादा लग गए तो, तो इनकी वजह से एनपीवी में कितना फर्क पड़ेगा, और जिसमें सबसे ज्यादा फर्क पड़ेगा ना वो हमारे लिए क्रिटिकल फैक्टर है, जिसमें एनपी, जिसको थोड़ा सा छुओगे दस परसेंट पर एनपीवी जबरदस्त भागेगा, अपोजिट एनपीवी डूबेगा, तो भाई फिर, फिर, फिर वो क्रिटिकल फैक्टर है। और प्रोजेक्ट एक्सेप्ट करने से पहले आप रिसर्च करवा लीजिए उस फैक्टर में कहीं आपका प्रोडक्ट उतने का बिक पाएगा कि नहीं बिक पाएगा, या कॉस्ट उतना ही लगेगा, कहीं बहुत ज़्यादा तो नहीं लगेगा। That's it, उद्देश्य यही है। ठीक है सर, उद्देश्य छोड़ो अभी, अभी हमें ये बताओ कि करना कैसे। बिल्कुल सही, तो आओ काम करें। दो अप्रोच है, मैं पहली अप्रोच कर रहा हूँ सौ, मतलब दस दस परसेंट से मुझे चेंज करना हर एक को, और वो भी बुरा बुरा, और वापस एनपीवी निकालना है। और अभी एनपीवी कितना है सर? अभी एनपीवी है three one zero two nine three. चलो जी, बना लगाए अप्रोच शॉक, हर फैक्टर को मैं दस दस परसेंट से शॉक दूंगा। सबसे पहले बात किसकी करेंगे सर? सबसे पहले बात करेंगे सेलिंग प्राइस। सेलिंग प्राइस अभी कितना है? साठ, दस परसेंट से कम हो गया तो दस परसेंट से कम, मैं फर्स्ट अप्रोच से ही काम करने वाला हूँ। सर फिफ्टी फोर हो गया तो एनपीवी क्या आएगा? फिर तो निकाल ही सकते हो सर, ये आएगा नेगेटिव। तो बताओ एनपीवी पे कितना फर्क पड़ा? पहले ये एनपीवी था, अब नेगेटिव हो गया तो एक सौ छब्बीस पॉइंट सिक्स एट परसेंट फर्क पड़ गया। एनपीवी तो बर्बाद हो जाओगे अगर दस परसेंट का सेलिंग प्राइस में चेंज हुआ ना, तो एनपीवी बुरे से गिर रहा है और इतने परसेंटेज से गिर जा रहा है। Unit cost, sir unit cost को भी दस परसेंट से चेंज करते हैं। अगर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्ट महंगा हो गया तो चलो तो महंगा कर लेते हैं, फोर्टी फोर रुपीज़ कर लेते, उसकी वजह से एनपीवी में फ़र्क पड़ा। नो डाउट एनपीवी कम हुआ, लेकिन उतना नहीं कम हुआ, सिर्फ एटी फोर परसेंट कम हुआ। अगर दोनों में सोचूं तो क्रिटिकल फैक्टर सेलिंग प्राइस है, क्योंकि सेलिंग प्राइस की वजह से एनपीवी बहुत बुरे का डाउन हो रहा है और कॉस्ट की वजह से थोड़ा सा डाउन हो रहा, मतलब डाउन तो ये भी एटी फोर परसेंट हो रहा है।
आगे और देखिए सर सेल्स वॉल्यूम, अब वॉल्यूम तो यार तीन साल का अलग अलग है, तो चलो ना सबको दस दस परसेंट कम कर देते, तो दस दस परसेंट कम कर दिया हमने। सेल्स वॉल्यूम कहाँ गया, ये पहले मैं अठारह हज़ार ले लिया, फिर सत्ताईस हज़ार और फिर सत्ताईस हज़ार, और इसके हिसाब से हमने एन पी वी निकाला और एन पी वी आया one seven nine two six four. तो सेल्स वॉल्यूम की वजह से भी एनपीवी डाउन होगा, सेल्स वॉल्यूम कम होगा तो एनपीवी तो डाउन होगा, और कितने परसेंटेज से डाउन हो रहा, forty two point two two percentage. Sales volume के अलावा और क्या दिखाई दे रहा है सर, इनिशियल आउटले जो है ना दस लाख, उसको दस लाख बढ़ा दो, एक समय पर एक ही फैक्टर सर, उसको ग्यारह लाख कर देते हैं, ग्यारह लाख हो गया तो एनपीवी भी डाउन हुआ thirty two point three two two three percentage. और सर उसके बाद life of project, life of project में टेंशन आ गया, सबको आप दस दस परसेंट से कम कर रहे हैं तो जिस प्रोजेक्ट का लाइफ तीन साल है उसको दस परसेंट से कैसे कम करोगे, दिक्कत आ गई। वैसे पूछेगा तो नहीं, टाइम पास नहीं करना चाहिए, पर सोचना यार कैसे कम करोगे। तो सर फिर क्या करें, फिर हमारे पास ऑप्शन ही नहीं था। अगर इसको दस तीन माइनस दस परसेंट टू पॉइंट सेवन, तो टू पॉइंट सेवन ईयर का कैसे करोगे आप, एनपीवी कैसे निकालोगे। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा मैं एक काम करता हूँ, इसको मैं thirty three point three three percent से कम कर देता हूँ तो मेरा होल नंबर आ जाएगा। दो साल, दो साल का मैंने एनपीवी निकाला और फिर देखा कि कितने परसेंटेज से डाउन हो रहा है। अब इतना डाउन हो रहा थर्टी थ्री के लिए तो दस के लिए कितना, क्योंकि दस का सब में कंपैरिजन है तो इसमें भी तो दस का कंपैरिजन करना पड़ेगा। सर इसको हम स्किप कर सकते हैं कि पूछेगा नहीं, बस स्किप कर सकते। मोस्ट क्रिटिकल फैक्टर जिसमें एनपीवी पे बहुत ही ज़बरदस्त फर्क पड़ा और वो है हमारा ये वाला, मतलब फर्स्ट अप्रोच, ये वाला फर्स्ट अप्रोच के हिसाब से जो मोस्ट क्रिटिकल फैक्टर है वो सेलिंग प्राइस है। तो फर्स्ट अप्रोच बिल्कुल सिंपल है, उसमें बस बुरा बुरा सोचना है, दैट्स इट। अब बात करते हैं सेकंड अप्रोच। सेकंड अप्रोच को मैं ब्रेक इवन अप्रोच भी बोलता हूँ। सर इसमें करना क्या है मैं वो मैं बता रहा हूँ क्या करना। अब बात करते हैं सेलिंग प्राइस। अब पहले समझ लो, पहले सारी बातें समझ ले, अब काम की चीज़ है। मैंने जब एनपीवी निकाला ना, ठीक से देखो मैंने निकाला कैसे, बीस हज़ार यूनिट और साठ माइनस चालीस, फिर तीस हज़ार यूनिट्स और फिर साठ माइनस चालीस और बीस हज़ार यूनिट, फिर तीस हज़ार यूनिट, साठ माइनस चालीस और वन ये ये और माइनस क्या किया दस लाख। फिर मैंने क्या किया, मैंने कहा साठ माइनस चालीस बीस, साठ माइनस चालीस बीस, साठ माइनस, तो सबको एक साथ लिख दिया बीस, क्योंकि कॉमन है। यूनिट्स है बीस हज़ार, तीस हज़ार, तीस हज़ार और divided by one point one, one point ये कर दिया। तो मेरे ख्याल से इसमें किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। मैं मैथ्स के साथ खेल रहा हूँ क्योंकि मुझे इस क्वेश्चन और इसके बाद वाले क्वेश्चन में कुछ समझाना था। तो sir present value of units के आगे ये आ गई और इसको हमने बीस से माइनस माइनस दस किया तो आंसर इतना ही आएगा हालांकि, पर इसका मैं यूज करने वाला हूँ इसी वजह से मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है।
चलो जी आगे चल रहा है। हाँ अब मैं कौन सा अप्रोच लगाने वाला हूँ ठीक से समझना। सर सेलिंग प्राइस अभी कितना रुपए चल रहा है? सर सेलिंग प्राइस है अभी साठ रुपए और चालीस रुपए है वेरिएबल कॉस्ट, उसकी वजह से कंट्रीब्यूशन आ गया बीस रुपए। ठीक है, मैं क्या बोल रहा हूँ, सेलिंग प्राइस साठ से कम हो, एनपीवी पॉजिटिव है, क्या सेलिंग प्राइस साठ से कम हो तो चलेगा क्या? चलेगा ना यार। अगर फिफ्टी नाइन हुआ सेलिंग प्राइस तो एनपीवी कम होगा, चल जाएगा। सर फिफ्टी एट हुआ तो, तो भी चल सकता है। बट मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर मैं सेलिंग प्राइस बहुत ही कम रख दूं, मैं सेलिंग प्राइस फोर्टी एट रख दूं तो सर एनपीवी नेगेटिव भी तो आ सकता है। मैं बस इतना कहना चाह रहा हूं कि सेलिंग प्राइस को अगर भगवान ना करे सेलिंग प्राइस कम होता है तो दिक्कत नहीं है, पर मैक्सिमम कितना कम किया जा सकता है। अभी सेलिंग प्राइस कितना है सर? अभी सेलिंग प्राइस है साठ, मैक्सिमम कितना? मैक्सिमम एनपीवी नेगेटिव नहीं होना चाहिए, एनपीवी जीरो तक चलेगा। मैं एनपीवी जीरो लाने की कोशिश कर रहा हूं, उससे कम नहीं। ठीक है सर, आप एक्सप्लेन मत करो, कॉन्सेप्ट चल रहा है तो मैं वही कर रहा हूँ, आदत हो जाती है, टीचर होना यार। तो अभी क्या करना है, अभी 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 कुछ नहीं, मुझे सेलिंग प्राइस को एक्स लेके काम करना है। सेलिंग प्राइस एक्स रखूं ताकि एनपीवी जीरो आ जाए, पर अगर मैं यहाँ सेलिंग प्राइस एक्स रखता हूँ तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जाएगा। तो उसकी अपेक्षा मैंने क्या किया, मैंने कहा यार इसको कंट्रीब्यूशन को एक्स ले लेते हैं, तो जितने रुपए में कंट्रीब्यूशन में कम कर सकता हूं उतना ही रुपए सेलिंग प्राइस में कम होना अल्टीमेटली। भाई वेरिएबल कॉस्ट तो इतना ही रहेगा चालीस, तो जो भी फर्क, जो कंट्रीब्यूशन में फर्क पड़ेगा वही तो सेलिंग प्राइस में फर्क पड़ेगा। कॉन्सेप्ट मैं आपको दिया हूं, ठीक है। तो चलो अब मैं क्या कर रहा हूं भाई, मैं इसको ले रहा हूं एक्स कंट्रीब्यूशन को, और मैं कहता हूं कि चलो यार एनपीवी क्या लेना है मेरा जीरो, इसको जीरो रख रहा हूं, इसको एक्स रख रहा हूं, बाकी सब चीजें एज इट इज है। जब वैसा किया मैंने, तो एक्स लिया, ये लिया माइनस दस लाख जीरो, तो ये आ गया पंद्रह रुपये छब्बीस पैसे। ये क्या आया कंट्रीब्यूशन, और कंट्रीब्यूशन पहले कितना था सर? कंट्रीब्यूशन पहले था बीस, सर पहले था बीस, पहले था बीस, और अगर कम होगा तो हम इतना रुपया कम कर सकते हैं, मतलब कितना इफेक्ट हो सकता है। हम मैक्सिमम फोर पॉइंट सेवन फोर रुपया कंट्रीब्यूशन कम होगा तो चलेगा, उससे ज्यादा कम होगा तो एनपीवी जीरो नहीं आएगा, नेगेटिव हो जाएगा। इसका मतलब यार सेलिंग प्राइस में मैक्सिमम हम इतना चेंज कर सकते हैं। सेलिंग प्राइस डाउन होगा तो कहां तक, यही इतना। अभी सेलिंग प्राइस कितना, साठ, मेरी बात समझा, जितना कंट्रीब्यूशन में चेंज उतना सेलिंग प्राइस में। साठ में से फोर पॉइंट साठ है तो फोर पॉइंट सेवन फोर डाउन किया जा सकता, उससे ज़्यादा डाउन नहीं किया जा सकता। तो परसेंटेज निकाल सकते हैं, yes. Sensitivity in selling price, selling price को सेवन पॉइंट नाइन परसेंट तक डाउन किया जा सकता है। अगर उससे ज़्यादा करोगे तो एनपीवी नेगेटिव आ जाएगा, प्रोजेक्ट वैसे ही आप रिजेक्ट कर दोगे। ठीक है सर, इसे सीखने को क्या मिलेगा वो मैं बता रहा हूँ अभी।
ऐसे यूनिट कॉस्ट, यूनिट कॉस्ट भी निकल जाएगा। बस यूनिट कॉस्ट में हमको करना क्या है, फिर से वही यूनिट कॉस्ट भी उतना। अब फिर सुनना ध्यान से, मैंने ना इस इक्वेशन से बहुत शॉर्टकट कर लिया हूँ यार। देखो सेलिंग प्राइस साठ रहेगा, आखिर यहाँ यूनिट कॉस्ट क्या लिखूं, इसको मैं एक्स ले रहा हूँ, यूनिट कॉस्ट को मैं एक्स लेके काम कर रहा हूँ ताकि एनपीवी जीरो हो जाए। तो सर यूनिट कॉस्ट बढ़ाना पड़ेगा, यस यूनिट कॉस्ट कितना बढ़ाऊं कि एनपीवी जीरो आ जाए, बस उतना ही, तो 4.74 उतना ही आंसर आएगा। ये मैं आपको डिटेल में समझा चुका हूँ यार, यहाँ मैं मैथ्स नहीं समझा सकता आपको। तो यूनिट कॉस्ट का भी मैंने निकाला 4.74 डिवाइडेड बाय 40, 11.84% सेकेंड अप्रोच से। अब बस बताना इन दोनों में मोस्ट क्रिटिकल फैक्टर कौन सा है। अब ध्यान से समझना, सेलिंग प्राइस कम होगा तो चलेगा, सात सेवन पॉइंट नाइन परसेंट मतलब आठ परसेंट से सेलिंग प्राइस कम होगा तो भी चल जाएगा। वेरिएबल कॉस्ट बढ़ेगा तो भी चलेगा, पर वेरिएबल कॉस्ट को कितना बढ़ाया जा सकता है, twelve percent, eleven point eight five percent. Selling price को आठ परसेंट से हिलाया जा सकता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, पर वेरिएबल कॉस्ट को ज्यादा मूव करवा सकते हो। क्रिटिकल कौन सा हुआ, आराम से सोचो। सेलिंग प्राइस को ज्यादा चेंज नहीं कर सकते। अगर सेलिंग प्राइस एकदम से बहुत ज्यादा चेंज होगा, it means इसकी अपेक्षा इसमें तो थोड़ा बहुत चेंज पॉसिबल है, इसमें तो चेंज नहीं कर पाओगे। अगर 7.9% से ज्यादा चेंज करोगे तो एनपीवी नेगेटिव हो जाएगा। तो उस हिसाब से इन दोनों के को देखूं तो क्रिटिकल फैक्टर कौन सा दिखाई दे रहा है, सेलिंग प्राइस। ठीक, ओके सर, ठीक है जी, ठीक है। मतलब सर आपने किया कुछ किया, मैंने किया कुछ नहीं। अगर देखोगे तो मैंने बस इसको, मैं बस आपसे बोल रहा हूं कि आप इसको एक्स ले लीजिए और उस हिसाब से आप कितना कंट्रीब्यूशन में कितना चेंज किया जा सकता है, 4.74। एक बार सेलिंग प्राइस का सेंसिटिविटी निकाल लीजिए 4.74 डिवाइडेड बाय 60, और एक बार वेरिएबल कॉस्ट का 4.74 डिवाइडेड बाय 40। लॉजिक में समझा चुका हूँ, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, सेल्स वॉल्यूम, तो सेल्स वॉल्यूम को एक्स मानिए। तो सर वॉल्यूम मतलब इसको एक्स मानो, इसको भी एक्स मान सकते हो, टाइम बहुत ज़्यादा लगेगा, ये मैंने किया हूँ, आया था 23.68% पर ऐसे नहीं करना। आप एक्स किसको माने, मैंने कहा यार 20 हमको मालूम है कंट्रीब्यूशन, ये प्रेजेंट वैल्यू ऑफ वॉल्यूम है ना, इसी को हम एक्स मान रहे हैं। प्रेजेंट वैल्यू ऑफ वॉल्यूम, ये सेल्स वॉल्यूम दिख रहा है, present value of sales volume, ये जो present value of sales volume निकाला ना आपने, मैंने इसको एक्स ले लिया, बाकी सब एज it is है, इसको जीरो रखना है, तो सेल्स वॉल्यूम निकल जाएगा कि कितना, कहाँ गया सेल्स वॉल्यूम, इसको मैंने एक्स ले लिया, तो उसके पचास हजार यूनिट आ गया। तो भाई अभी कितना यूनिट्स है, ये प्रेजेंट वैल्यू, और माइनस पचास हजार किया जा सकता है, डाउन होगा तो मैक्सिमम इतना डाउन हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता, ताकि जीरो आ जाए। डिवाइडेड बाय ये तो 23.68%, सेल्स वॉल्यूम को 23.68% से डाउन किया जा सकता है।
जो कह रहे हैं कि हमको लॉजिक समझ में नहीं आ रहा, मैं कुछ नहीं कर सकता, ये मैंने सब समझाया हूँ डिटेल में। तो तीन चीज़ें मैंने अभी निकाल ली आपके सामने, ठीक है। सेलिंग प्राइस हो गया, यूनिट कॉस्ट हो गया, सेल्स वॉल्यूम हो गया। अगला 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 इनिशियल आउटफ्ले, उसको एक्स ले लेंगे, वो तो सिंपल है। इसको, इसको मैंने एक्स ले लिया तो, और फिर परसेंटेज चेंज निकाल लिया, यस एक्स लेकर काम कर लिया तो ये निकल गया। मतलब सर इसके लिए तो कुछ है ही नहीं है, NPV divided by present value of cash outflow, ठीक है, बात समझ रहे हो ना आप? हाँ सर हम समझ गए, ठीक है। एक शॉर्टकट है, शॉर्टकट लगाया हूँ मैंने, या आप एक्स लेकर भी कर सकते हो। और सर अब ये एक और एक काम बचा है, प्रोजेक्ट की लाइफ अभी कितने साल है सर? अभी है तीन साल। कितने साल कम हुआ तो मैक्सिमम कितना कम किया जा सकता है ताकि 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 एनपीवी जीरो आ जाए। मतलब सीधी सी बात है, आपको जो है वो डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड निकालना है। पे बैक पीरियड कितना, जो प्रोजेक्ट में पैसा लग रहा है वो कितने साल में रिकवर हो जाए ताकि एनपीवी जीरो हो जाए। तो वो निकाला मैंने डिस्काउंटिंग पे बैक पीरियड जो आता है, और फिर उससे मैंने परसेंटेज निकाली है। वैसे तो तीन है पर two point three one two percent तक गिराया जा सकता है, तो twenty two point nine three percent. Okay, ये सेंसिटिविटी ही थोड़ा सा मुश्किल टॉपिक है इसमें। तो फाइनली दो अप्रोच है। यस सर, इसमें, इसमें इस सेकंड अप्रोच में एनपीवी जो ब्रेक इवन अप्रोच है उसमें कौन सा ज़्यादा क्रिटिकल फैक्टर होगा? इसमें कम चेंज किया जा सकता है, इसमें बहुत ज़्यादा चेंज किया जा सकता है, उसमें चिंता वाली बात नहीं भाई, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा भी हुआ तो चलेगा, पर क्रिटिकल थोड़ा होगा जिसको थोड़ा सा चेंज करोगे तो प्रोजेक्ट को रिजेक्ट करना पड़ेगा, वो क्रिटिकल फैक्टर। ठीक है सर, दोनों अप्रोच से सर कौन सी अप्रोच से करना है वो जनरली क्वेश्चन में दिया रहता है, हालाँकि सेकंड अप्रोच ज़्यादा आता है क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर थ्री थर्टी थ्री एक बार देख लें सर। कॉस्ट दिया दस lakh, recurring cost first year और सेकंड ईयर का, और सेविंग्स दे रखा फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का। ठीक है sir, okay. Cost of capital है नौ percent. Measure the sensitivity of the project change in the level of plant value में सेंसिटिविटी निकालना है, और रनिंग कॉस्ट में निकालना है, और सेविंग्स में निकालना है, such that NPV become zero. NPV becomes zero मतलब सेकंड अप्रोच। अब ध्यान से मेरी बात समझा मैं क्या कर रहा हूँ। मैंने क्या किया, सबसे पहले मैंने प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सेविंग्स निकाल लिया, बारह हज़ार into point nine one seven और चौदह हज़ार into point eight four two, तो ये आ गया मेरा प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सेविंग्स। और मैंने प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कॉस्ट भी निकाल लिया, चार हज़ार into point nine one seven और पाँच हज़ार into point eight four two. यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब क्या मुझे प्रेजेंट वैल्यू ऑफ सेविंग्स मालूम है? यस।
क्या मुझे प्रेजेंट वैल्यू ऑफ कॉस्ट भी मालूम है? यस, सेवन एट सेवन फोर और सेवन एट सेवन एट, और पैसा कितना लग रहा है? दस हज़ार, तो एनपीवी आ गया फोर नाइन वन फोर। यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब वो सेंसिटिविटी सबसे पहले प्लांट में बोल रहा है, तो सर इसको हम एक्स ले लेते हैं प्लांट को, और इसको जीरो ले लेते हैं, कॉन्सेप्ट की बात कर रहा हूँ, और निकाल लो एक्स का वैल्यू, एक्स का वैल्यू निकल जाएगा। सर अल्टीमेटली हमको करना क्या है, आपको कुछ नहीं करना, इसको एक्स लेना तो वो तो वैसे निकल जाएगा ना। इट मीन्स जब इसको करोगे ना तो आपको ये समझ में आएगा कि हमें कुछ नहीं करना है। अगर वो प्लांट वैल्यू बोला तो सेंसिटिविटी सुनो कैसे निकलेगा, four nine one four divided by present value of plant, मतलब दस हजार। ये एक शॉर्टकट है। सर अगर वो बोल रहा है कि रनिंग कॉस्ट में निकालो तो NPV four nine one four divided by present value of running cost, कहाँ है प्रेजेंट वैल्यू ऑफ रनिंग कॉस्ट? ये है सर सेवन एट सेवन एट। सर वो बोल रहा है कि हमें सेविंग्स में निकालना है तो four NPV divided by present value of saving two two seven nine two. मतलब सर सीधी सी बात है कि एनपीवी ऊपर आएगा और यहाँ जिसका भी निकाल रहा है उसका प्रेजेंट वैल्यू आ जाएगा, बिल्कुल सिंपल है, ठीक है। और फिर देख लेना कि कौन सा क्रिटिकल फैक्टर है। ओके, यहाँ तक बात समझ में, बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है ये वाला। अगर ये वाला आ जाता ना तो आपकी लॉटरी लग गई फिर। ओके सर, एक फोर्टी नाइन पॉइंट एक सिक्सटी टू और मोर, मोर मोस्ट क्रिटिकल फैक्टर कौन सा होगा जिसको कम छुआ जा सकता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर अच्छा क्वेश्चन है मेरी नजरों में। क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर करते हैं। देखा, easy going company is considering new project with initial investment survival IRR दिया हुआ है सोलह परसेंट, आईआरआर दिया हुआ है सोलह। आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे एनपीवी क्या होता है, जीरो, इस पे एनपीवी जीरो होता है, एनपीवी जीरो होता है। या आईआरआर ऐसा रेट है जिसमें कैश फ्लो को मल्टीप्लाई करो तो इनिशियल इन्वेस्ट छोड़ो, इतना बोलूँगा समझ में नहीं आएगा, ठीक है। लाइफ है पाँच साल। Financial manager studied that the project with sensitivity analysis inform that fixed cost sensitivity है seven point eight four one six percent, वहीं कॉस्ट ऑफ कैपिटल है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल की सेंसिटिविटी है साठ परसेंट। कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी है क्या एक्चुअल? सुनो मैं कुछ बोलने जा रहा हूँ। मान लो कॉस्ट ऑफ कैपिटल अभी निकला, अभी है बारह परसेंट, मन से बोल रहा हूँ, अभी है बारह परसेंट, ठीक है सर, और जिसपे एनपीवी पॉजिटिव है। कॉस्ट ऑफ कैपिटल को बढ़ाया जा सकता है, इतना बढ़ा है कि एनपीवी जीरो आ जाए, मतलब सर आईआरआर, यस अभी कॉस्ट ऑफ कैपिटल 12% है, मन से बोला हूँ 12%, जिस पे एनपीवी पॉजिटिव है तो कॉस्ट ऑफ कैपिटल को बढ़ाया जा सकता है। तो मैक्सिमम कितना बढ़ाया जा सकता है, इतना बढ़ाइए कि एनपीवी जीरो आ जाए। इट मीन्स आपको क्या निकालना, आईआरआर, और फिर सेंसिटिविटी निकल जाएगा, IRR minus cost of capital divided by cost of capital, तो ये कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी निकल जाएगा। किस्मत से आपको उसने कॉस्ट ऑफ कैपिटल का सेंसिटिविटी दिया हुआ है, जो कि दिया है 60%। ठीक है, और फॉर्मूला क्या है, IRR minus X divided by X. X का मतलब कॉस्ट ऑफ कैपिटल, और कॉस्ट ऑफ कैपिटल कितना निकल गया, 10%। ओके, ये जरूरी था, इसके बिना काम नहीं हो सकता। अच्छा, पीवी रेशियो दिया हुआ 70%, तो वेरिएबल कॉस्ट है 60, तो ये वेरिएबल कॉस्ट परसेंटेज में सेल्स का कितना है 30%, सेलिंग प्राइस निकल गया 200। ठीक है, अब एक बात मैं आपसे बोल रहा हूँ सर, और क्या दिया, ये एनुअल सीएफएटी दिया है 57,500। मैं आपसे एक बात बोल रहा हूँ कि अगर हम एनुअल सीएफएटी को आईआरआर वाले रेट से डिस्काउंटिंग करते हैं तो जो आता है वो कॉस्ट, कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट आएगा। आईआरआर एक ऐसा रेट है जिसपे पीवीसीआई पीवीसीओ इक्वल होता है, पता है ना? यस, तो आईआरआर वाले रेट से जो आएगा ना डिस्काउंटिंग करने पे वो पीवीसीओ आएगा। बस ये बात आपको समझना, ये सीए इंटर का है। तो पीवीसीओ, देखो पीवीसीओ और पीवीसीआई निकालने के दो तरीके हैं। अगर आईआरआर वाले रेट से डिस्काउंटिंग कर रहे हैं तो वो आता है पीवीसीओ या कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट। अगर कॉस्ट ऑफ कैपिटल वाले रेट से डिस्काउंटिंग कर रहे हैं तो वो आता है पीवीसीआई। तो हमको मालूम है ये 57,500 है, आईआरआर वाले रेट से मैंने डिस्काउंटिंग किया तो ये जो आया जिसका नाम रहा कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट। अब हमें निकालना एनपीवी। तो यहाँ जो डिस्काउंटिंग किया, यहाँ कॉस्ट ऑफ कैपिटल वाले रेट से डिस्काउंटिंग किया तो यहाँ जो आया वो आ गया एनपीवी। तो इनिशियल इन्वेस्टमेंट मांगा था, एनपीवी मांगा था। अब बात करते हैं annual fix cost. Fix cost sensitivity दिया हुआ है कि यस सर, ये दिया हुआ, और एनपीवी निकला हुआ है कि यस सर, एनपीवी निकला हुआ है। तो हमारा फॉर्मूला क्या है सेंसिटिविटी का, NPV divided by present value of fix cost, और ये दिया हुआ है, ये मालूम है, ये मालूम, तो ये तो निकल ही जाएगा। Yes sir, NPV divide present value of fix cost, तो ये आ गया present value of fix cost, ये प्रेजेंट वैल्यू आया मतलब सब मिलाकर। तो एनुअल निकल सकता है क्या? यस, और एनुअल निकालोगे तो एनुअल फिक्स कॉस्ट कितना आ गया, 1 लाख। ठीक है सर। इसके अलावा यूनिट ऑफ सेल्स हमको एफ सी एफ ए टी मालूम है, हमें सेलिंग प्राइस मालूम है, वेरिएबल कॉस्ट मालूम है, फिक्स कॉस्ट मालूम है, क्वांटिटी निकालना तो क्वांटिटी निकल जाएगा। ब्रेक इवन पॉइंट निकालना, fix cost divided by contribution per unit, fix cost हमको मालूम है 1 लाख और कंट्रीब्यूशन पर यूनिट ये मालूम है, तो ब्रेक इवन निकल जाएगा। प्लीज करके चले जाना।
Question number thirty five, same ही क्वेश्चन है, कुछ है नहीं इसमें, सेम सेम चीज़ है सर, इसमें तो आगे बढ़ रहा है सारी चीज़ें। सिनेरियो एनालिसिस का क्वेश्चन ही नहीं है, सिनेरियो एनालिसिस आगे आएगा। सिनेरियो एनालिसिस में होता क्या, कुछ नहीं भाई, अलग अलग सिनारियो के हिसाब से आपको एनपीवी निकालना होता, अलग अलग सिनारियो। सेंसिटिविटी और सिनारियो में अंतर है। सेंसिटिविटी में एक समय पे एक फैक्टर चेंज करते हैं और सिनेरियो में क्या होता है, हर सिनारियो पे अलग अलग आपको एनपीवी निकालना। अब बात करते हैं डिसीजन ट्री। डिसीजन ट्री का एक क्वेश्चन, दो एक क्वेश्चन है बेसिकली, ये वाला क्वेश्चन डिसीजन ट्री का नहीं है, पर चलो इसको पढ़ लेते हैं। डिसीजन ट्री टाइप का क्वेश्चन है सर, देख लेते हैं। तो फर्म इन्वेस्टमेंट प्रपोजल है और अस्सी हजार रुपया प्रोजेक्ट में लगाना है, सेल्वेज वैल्यू नहीं है। पहले साल पॉइंट फोर प्रोबेबिलिटी की पचास हजार आएगा कैश फ्लो, सेकेंड ईयर में पॉइंट सिक्स प्रोबेबिलिटी की साठ हजार कैश फ्लो आएगा। और अगर पहले साल पचास हजार आया तो दूसरे साल ये आ सकता है, पहले साल साठ हजार आया तो दूसरे साल ये आ सकता है। तो इसके लिए हम एक ट्री बनाते हैं, हालांकि ये डिसीजन ट्री नहीं है। पैसा कितना लग रहा है, अस्सी हजार, पहले साल पचास हजार भी आ सकता है सी एफ ए टी और साठ हजार भी आ सकता है। अगर कम आए तो दूसरे साल भी कम आ गए, अगर ज़्यादा आएगा तो दूसरे साल भी, मतलब ये डिपेंडेंट कैश फ्लो है। सेकेंड ईयर के कैश फ्लो डिपेंड किस पे करता है, फर्स्ट ईयर पे। ठीक है सर, हिलियर और हर्ट और पाथ वन पाथ टू अभी मैं आपको कंफ्यूज नहीं करना चाहता क्योंकि मुझे रटवाना है, मतलब मुझे याद करवाना, मैं बहुत ज़्यादा लॉजिक में कॉन्सेप्ट में घुसना नहीं चाहता। सर इस क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करता है, एनपीवी निकालना है भाई, एनपीवी निकालना है ना, एनपीवी निकालना है। तो डिसीजन ट्री बनाना था वो बना लिया हमने, अब एनपीवी निकालना है। If worst outcome is realised and what is worst outcome, बुरा से बुरा होगा, बुरा से बुरा होगा तो पहले साल पचास हज़ार आएगा, दूसरे साल चौबीस हज़ार आएगा। पहले साल मान लो पचास हज़ार आता, दूसरे साल चौबीस हज़ार आता, माइनस कर देना अस्सी हज़ार, तो if worst outcome is realise तो बताओ एनपीवी क्या आएगा, इधर किया अगर वर्स्ट आउटकम रियलाइज होता तो एनपीवी आएगा ये, और इस एनपीवी आने की प्रोबेबिलिटी क्या है, तो प्रोबेबिलिटी दिख रही है आपको point two into point four, point zero eight, point zero, ठीक, ओके। बेस्ट आउटकम पहले साल साठ और फिर साठ, अरे इस बात की प्रोबेबिलिटी क्या है, प्रोबेबिलिटी देखना पड़ेगा, point six into point one, point zero six, point zero six, ठीक है।
आगे what will be the best outcome, ये भी हो गया, ये भी हो गया, ये भी हो गया। क्या प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करना चाहिए? अब सुनना, हमें एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है। एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालने के दो तरीके हैं, या तो ऐसे कर लो, कैश फ्लो निकाल लीजिए, बात समझ रहे हो। एक तो ये तरीका, पहले साल का कैश फ्लो निकालिए, दूसरे साल का कैश फ्लो निकालिए, इसको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कीजिए एक्सपेक्टेड, और इसको प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दीजिए। पर इसका अपेक्षा यार आप एक काम करो ना, आप एनपीवी निकाल लो path wise. Path wise sir समझ में नहीं आ रहा, मैं कह रहा हूँ एनपीवी निकाल लो। ये एक एनपीवी, एक एनपीवी, ये दूसरा एनपीवी, तीसरा एनपीवी मान के कि पहले साल पचास हज़ार आएगा, चौवालीस हज़ार आएगा, फिर ये चौथा एनपीवी, टोटल छः एनपीवी निकालिए, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बात खत्म। और वही मैंने किया है। टोटल मिलाकर मैंने एनपीवी कितना निकाला, छः, और इसको जॉइंट प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई कर दिया भाई साहब, और आंसर आ गया एक्सपेक्टेड एनपीवी आ रहा है six two two four, project should be accepted. मैंने आपको ये भी बताया था, अगर क्वेश्चन में बाई चांस पूछ लिया कि बताइए नेगेटिव एनपीवी आने की क्या प्रोबेबिलिटी है, तो क्या आ जाएगा, पॉइंट टू जीरो आ जाएगा, point zero eight plus point point two zero ले लेना, ठीक है, ओके। एक क्वेश्चन अच्छा है डिसीजन ट्री का, वो देखते हैं सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर थर्टी देखा जाए तो डिसीजन ट्री का यही सही क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है सर। देखिए क्या, हाँ जी देखते हैं, यहाँ डिसीजन ट्री भी बनाना पड़ेगा। बोल रहा है L N R limited wishes to develop new virus virus cleaner software, cost of pilot project दो लाख चालीस हज़ार। तो वो कह रहा भैया आप सर आप दो लाख चालीस हज़ार रुपये अगर लगाते हो, दो लाख चालीस हज़ार रुपया लगाना है कॉस्ट ऑफ पायलट प्रोजेक्ट में, मतलब टेस्ट करने में, डेवलप करना मतलब टेस्ट करना चाहते हो तो टेस्ट में दो लाख चालीस हज़ार लगेगा। क्या बनाना चाहते हो, वायरस क्लीनर सॉफ्टवेयर। तो ऐसा है कि सक्सेसफुल भी हो सकता है या फेल भी हो सकता है। सक्सेसफुल होने के चांसेस है फिफ्टी परसेंट और फेल होने के चांसेस है फिफ्टी परसेंट। चांसेस के लिए इसे समझ में आएगा, इसको बोलते हैं डिसीजन नोट और इसको बोलते हैं चांस नोट। डिसीजन नोट ऐसा स्क्वायर में बॉक्स में रहता है और चांस नोट ऐसे राउंड में रहता है, सर्कल में रहता है। आप सर हम बॉक्स में भी बनाते तो कोई दिक्कत नहीं है, इसी से समझा दूं तो बात समझ में आ रही है। तो डिसीजन ये है कि टेस्ट करते हैं और सॉफ्टवेयर बनाने के लिए टेस्ट करते हैं तो पैसा जाएगा दो लाख चालीस हज़ार, टेस्ट नहीं करते हैं तो जीरो। तो इस लेवल पे हमें डिसीजन लेना है डी वन पे कि टेस्ट करें कि नहीं करें। चलो टेस्ट कर लेते हैं, दो लाख चालीस हज़ार लगता तो क्या चांसेस है सक्सेस होने के, फेल होने के? सक्सेस होने के चांस है पॉइंट फाइव और फेल होने के चांसेस है फाइव पॉइंट फाइव। चलो सक्सेस हो गया तो उसके बाद क्या, उसके बाद बताया।
In case it does succeed, ये क्वेश्चन देख के अच्छे से करके जाना। एल एन आर इन्वेस्ट बोले 20 लाख, अगर सक्सेस हो गया, हमको मालूम है कि हम सॉफ्टवेयर बनेगा, सक्सेस होता है तो भाई ऐसा है कि 20 लाख रुपया और लगेगा, ठीक है। मार्केट द प्रोडक्ट, प्रोडक्ट का मार्केटिंग वगैरह करना पड़ेगा, 20 लाख रुपए में लगेगा और फिर एक बार 20 लाख रुपए लगा के हर साल आपके पास आएगा 4 लाख परपेचुअल। तो इन्वेस्टमेंट लगेगा 20 लाख और कैश फ्लो इनफ्लो आएगा 4 लाख पर एनम। या तो फिर इन्वेस्टमेंट करो भाई, या तो इन्वेस्टमेंट मत करो। इन्वेस्टमेंट नहीं करने का तो मतलब नहीं बनता, पर बोल बोलता हूँ। और अगर फेल हो गए तो, तो भी आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। फेल हो गए तो फिर बोले आपको इन्वेस्टमेंट करना सिर्फ 12 लाख, शायद उसका कोई और यूज कर रहा हो, उससे आएगा 1 लाख रुपए per annum perpetual. Decision tree adopt करना है और डिस्काउंट नहीं टेन परसेंट। अगर फेल हो गए तो 12 लाख का इन्वेस्टमेंट कीजिए, हर साल आएगा 1 लाख, या तो इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। और आपको एनपीवी निकालना है। सबसे पहले जितना भी डिसीजन ट्री है बैक कैलकुलेशन होता है, ये आपको अच्छे से पता है। अब सबसे पहले हम यहाँ decision two, D two, D two पे जाते हैं। अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, अगर हम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो एनपीवी कितना आएगा sir? 4 lakh divided by ten percent minus बीस लाख, 20 लाख एनपीवी आएगा। अगर हम इन्वेस्टमेंट नहीं करते तो एनपीवी जीरो, मैं यहाँ की बात कर रहा हूँ, यहाँ की, या तो जीरो या तो पॉजिटिव। सर पॉजिटिव अच्छा है, हाँ जी पॉजिटिव है ना, दिस इज हायर एनपीवी है और वो है हमारे लिए 20 लाख इंपॉर्टेंट है, हम पक्का पैसा लगाएंगे। डी थ्री पे आ जाते हैं। डी थ्री कहाँ है? डी थ्री है। अगर सर मान लो फेल होते हैं और हम इन्वेस्टमेंट कर देते 12 लाख और 1 लाख आएगा तो सर इसमें तो नेगेटिव हो रहा है, और जबकि जीरो है तो हायर कौन सा है सर? जीरो। तो फिर बोले सर इस सिचुएशन में हम इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, जस्ट लाइक बाइनोमियल हो गया, ठीक है। इसमें, इसमें क्या हो रहा था सर? इसमें तो यार इन्वेस्टमेंट करने से फ़ायदा है, हम ये नहीं आएगा, और इसमें ये करने से फ़ायदा नहीं है, ये होगा, ठीक है। तो सर इसका मतलब ये हुआ कि यार इतना एनपीवी आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फाइव, और इतना एनपीवी आ सकता है, इस बात की प्रोबेबिलिटी है पॉइंट फाइव। तो ये आ गए, इसको हम वैसे एक्सपेक्टेड एनपीवी बोलते हैं, पर डिसीजन ट्री में इसको ईएमवी बोला जाता है, expected monetary value, EMV expected monetary value बोला जाता है। ओके, अब हम सीधा यहाँ आ गए डी वन पे। भाई साहब टेस्ट करोगे ना, टेस्ट मान लो आप करते हो तो एक्सपेक्टेड मॉनेटरी वैल्यू है 10 लाख और पैसा लगेगा कितना, 2,40,000, तो भी 7,60,000 का पॉजिटिव एनपीवी, 7,60,000। और सर अगर हम टेस्ट नहीं करते हैं तो एनपीवी जीरो, तो सर टेस्ट करना ही बेहतर है। यही एकमात्र क्वेश्चन है मेरी नज़रों में देखा जाए तो डिसीजन ट्री का, प्लीज़ ये करके आपको जाना है।
ओके, अब बात किसकी है सर? अब बात आ गई है रिप्लेसमेंट की। रिप्लेसमेंट के मुझे थोड़े से चांस कम लगते हैं। मुझे तो ये लगता है कि डाला ही क्यों, जबकि ऑलरेडी हमारे सीए इंटर में है तो डाला ही क्यों, पर फिर भी देखना तो पड़ेगा। ठीक है सर, हम देखने को तैयार हैं। रिप्लेसमेंट तो सबको आता है, ज़्यादा कुछ बताने की ज़रूरत नहीं। रिप्लेसमेंट में होता क्या है? कुछ नहीं सर, ओल्ड मशीन है उसको रिप्लेस करके न्यू मशीन खरीदना है। पहला क्वेश्चन उठा रहे हैं, बोले एक कंपनी है जिसका नाम है Robbie Cube, decided to replace existing system. Original cost, original cost of system was twenty five thousand. ठीक है भाई, पच्चीस हज़ार कॉस्ट था ओरिजिनल, पच्चीस हज़ार। और पाँच साल पहले, मतलब पाँच साल हो चुका है, उस समय पच्चीस हज़ार का ख़रीदा था, तो अब पाँच साल हो चुका है, बारह हज़ार पाँच सौ कॉस्ट बचा होगा, क्योंकि टोटल लाइफ कितनी है, दस साल। ठीक है, और अभी उस ओल्ड मशीन को हम यहाँ क्या सोच रहे हैं, यहाँ बेचने का सोच रहे हैं, कितने का बिक जाएगा, पाँच हज़ार का। ठीक है, और सेल्वेज, और यहाँ बेचोगे तो जीरो का डेप्रिसिएशन। जो न्यू मशीन खरीद रहे हैं, हम क्या करना चाहते हैं, हम ओल्ड मशीन पाँच साल हो चुके ओल्ड मशीन को बेचना चाहते हैं और उसकी जगह न्यू मशीन खरीदना चाहते हैं। और न्यू मशीन खरीदने से फ़ायदा क्या है, वो न्यू मशीन पचास हज़ार की आएगी भाई, पहली बात तो, ठीक है। और यार इससे सेविंग्स होगी पाँच हज़ार रुपये हर साल का, नई मशीन है। इसके अलावा टोटल सेल्स भी बढ़ जाएगा, और कितने से बढ़ जाएगा, दस हज़ार से। इसको दस हज़ार कर देना, ये मिसप्रिंट है, दस हज़ार से, ठीक है। Straight line method depreciation, cost of the company दस परसेंट, टैक्स का रेट है तीस परसेंट। सबसे पहला काम यह है कि आप ओल्ड मशीन को बेचोगे। सर ओल्ड मशीन को बेचोगे तो कितने की बिकेगी, पाँच हज़ार की। आज बेचोगे, आज तो आज बेचोगे तो सर पाँच हज़ार की बिक जाएगी, पर उस पर कैपिटल गेन टैक्स भी तो लगेगा। हाँ सर, तो ओल्ड मशीन की बुक वैल्यू कितनी है सर, बारह हज़ार पाँच सौ, यहाँ बेच रहे हो ना, तो सर सात हज़ार पाँच सौ कैपिटल लॉस है, तो उस पर टैक्स सेविंग्स होगा। तो वन प्लस टू कर दिया तो यहाँ सीधा सीधा दिख रहा नेट कंसिडरेशन ओल्ड मशीन को बेचने से हमारे पास आ जाएगा सात हज़ार दो सौ पचास। और वो वाला टेबल बनाएंगे, कॉस्ट ऑफ न्यू मशीन आ जाएगा पचास हज़ार और ओल्ड मशीन को बेचने से आ जाएगा सात हज़ार दो सौ पचास। इधर का तो हो गया। अब बात करते हैं सी एफ ए टी की। ये सेविंग्स हो रहा है, ये रेवेन्यू बढ़ रहा है, जो भी आया। अब यहाँ जो लेना वो इंक्रीमेंटल डेप्रिसिएशन लेना है, depreciation of new machine minus depreciation of old machine. New machine का सेल्वेज है, ठीक है सर, टैक्स का रेट है तो सर इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी आ गया। इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी यहाँ रखा और न्यू मशीन को बेचने से लास्ट में हमको एक हज़ार मिलेगा, ओल्ड मशीन में तो कुछ भी नहीं मिलेगा। तो इंक्रीमेंटल टर्मिनल वैल्यू है और एन पी वी पॉजिटिव है, तो हमें एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, कुछ है नहीं है इसमें। रिप्लेसमेंट तो मेरा वैसे भी पढ़ाने का दिल नहीं करता।
अरे क्वेश्चन ऐसा, चलो जी <clears throat> देख ले क्वेश्चन। यस, तो कंपनी के पास ओल्ड मशीन है जिसका बुक वैल्यू जीरो है, बुक वैल्यू जीरो है, और जो अभी बेचा जा सकता है पचास हज़ार रुपये में। दिख रहा है कि आपको नहीं दिख रहा है? जो अभी बेचा जा सकता है पचास हज़ार में, ओल्ड मशीन को अभी पचास हज़ार में बेच सकते हैं। याद रखना बुक वैल्यू जीरो है, इसका मतलब सर, इसका मतलब है आगे डेप्रिसिएशन नहीं आएगा, इसका मतलब जो ओल्ड मशीन में पैट होगा वही सी एफ ए टी होगा, यही बोलना चाह रहा है, ठीक है। अब यार ओल्ड मशीन को या तो आप एडिशनल दस लाख खर्च करके अपग्रेड करवा सकते हो, या तो एक काम करो ओल्ड को बेच दीजिए, न्यू खरीद लीजिए, न्यू बीस लाख की आएगी और इंस्टॉलेशन का पचास हज़ार लगेगा, मतलब बीस लाख पचास हज़ार। या तो अपग्रेड करवाइए, ओल्ड रहने दीजिए, या तो ओल्ड बेचिए न्यू खरीदिए, बीस लाख, दो अल्टरनेटिव है, ठीक है। लाइफ पाँच साल दिया है, और ये जो दिया है, ये जो दिया है, ये है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स पैट दिया हुआ है। ओल्ड मशीन का पैट और सी एफ ए टी एक ही होगा, लेकिन इनका पैट अलग होगा, और पैट अलग है और सी एफ ए टी अलग होगा। तो सबसे पहले एक काम करते हैं ना, अपग्रेड करवाते हैं मशीन। अगर अपग्रेड करवाते रहे तो पैट दिया हुआ है, इसमें डेप्रिसिएशन ऐड होगा दस लाख डिवाइडेड बाय पाँच, तो दो लाख रुपए डेप्रिसिएशन भी ऐड हो जाएगा। सी एफ ए टी आ गया अपग्रेड करने पे, minus C F A T of old machine, तो ये आ गया इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी, और उसको हमने पंद्रह परसेंट से डिस्काउंटिंग किया तो ये आ गया पी वी सी आई, उसमें से दस लाख माइनस कर दिया तो ये आ गया P V C O, sorry N P V, और एन पी वी नेगेटिव है तो अपग्रेड करवाने का कोई मतलब नहीं। सर अब न्यू मशीन खरीदते हैं तो न्यू मशीन में आज कितना जाएगा? सर बीस लाख पचास हज़ार पर ओल्ड मशीन को बेचोगे आज पचास हज़ार का कैपिटल गेन के बाद देख लेते हैं। सर ओल्ड मशीन को बेचोगे पचास का, बुक वैल्यू तो जीरो हो गई है, तो कैपिटल गेन टैक्स लग गए बीस हज़ार, तो बीस में से प-, पचास में से बीस गया, तीस हज़ार रुपये हमको ओल्ड मशीन का बेचने को मिलेगा नेट ऑफ टैक्स। तो उस हिसाब से सर बीस लाख पचास हज़ार लगना था तो बीस लाख बीस हज़ार ही लगेगा, ठीक है, ओके सर। आज अब सर न्यू मशीन से इतना पैसा आएगा, दिस इज पैट। अब डेप्रिसिएशन की बात करो, ये हो गया डेप्रिसिएशन, तो ये सी एफ ए टी किसका आ गया, न्यू मशीन का, माइनस करोगे C F A T old machine का, इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी, और ये आ गया P V C I minus P V C O, ये भी एन पी वी नेगेटिव है। तो भैया ओल्ड मशीन जैसा था वैसा चलने दो, old machine without upgradation is better, upgrade ही मत करो। क्वेश्चन नंबर सेवन, सिंपल सा क्वेश्चन है, लाइफ डिस्पैरिटी वाला क्वेश्चन है। इट मीन्स मुझे नहीं लगता कि ये क्वेश्चन आ सकता है ज़िंदगी में कभी। इसको सर क्या समझा रहे हो? मैं नहीं समझा रहा हूँ भाई, ये तो बच्चों वाला क्वेश्चन है, सी ए इंटर का पहला क्वेश्चन। लाइफ डिस्पैरिटी है, मतलब एक कैश आउटफ्लो निकाल लिया, कैश आउटफ्लो के बेसिस पे डिसीजन देना है, पर इसकी लाइफ कितने साल है, इसकी लाइफ है तीन साल, इसकी लाइफ है दो साल, तो इक्विवेलेंट पीवीसीओ निकालना पड़ेगा। खैर ये मैं नहीं समझा रहे वाला हूँ, रिप्लेसमेंट डिसीजन क्या हो तो वो छोड़ो।
क्वेश्चन नंबर नाइन, वो आ भी नहीं सकता, अगर आ गया ना तो सीए फाइनल से आसान कुछ नहीं है, वो वाला क्वेश्चन पिछला वाला। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में क्या लिखा हुआ है सर, एक मशीन है यूज्ड, ये अच्छा क्वेश्चन है, this is optimal, optimum replacement cycle का क्वेश्चन है। तो इसमें है क्या, एक मशीन यूज्ड हो रही है on a production line must be replace at least every four years. भाई कोई कार खरीद रहा है, कार, अब यार कार खरीदना, हम ऐसा नहीं है कि हम लोग, हमारे पास पहले से कार है, हमारे पास कोई कार वार नहीं है। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग सोच रहे हैं यार कार खरीदा जाए, ठीक है भैया, तो कार खरीद के हर एक साल में नई कार खरीदा जाए, हर एक साल में बेच देंगे, हर एक साल में फिर नई कार खरीदेंगे, एक एक साल ही रखेंगे। या डिसीजन ऐसे ले कि हर दो दो साल रखना चाहिए, या डिसीजन ये हो सकता है कि यार एक काम करते ना यार, कार खरीदो तीन साल रखो फिर बेच देना, फिर तीन साल फिर खरीदना, फिर तीन साल के लिए। मतलब ऑप्टिमम रिप्लेसमेंट क्या है, हमें कितने साल में रिप्लेस कर देना चाहिए। पहला है कि हर साल चेंज करना चाहिए, हर दो साल में चेंज करना चाहिए, हर तीन साल में चेंज करना चाहिए, हर साल चलो। याद रखना अगर धीरे धीरे टाइम बढ़ेगा तो मेंटेनेंस का खर्चा भी बढ़ेगा, हाँ, और सेल्वेज भी कम मिलेगा, इसलिए हर साल बेचो। पर हर साल बेचो तो हर साल पैसा भी तो लगेगा ना यार। तो डिसीजन लेना है हमारे लिए कौन सा अच्छा है, और डिसीजन जो लिया जाएगा वो present value of cash outflow के बेसिस पे लिया जाएगा। टेबल बनाएंगे, ये टेबल मैंने बनाया, और टेबल में क्या लिखा हुआ है सर, टेबल में लिखा है रिप्लेस एवरी ईयर, या हर दो साल में, कि हर तीन साल में, कि हर चार साल में, जितने भी साल में रिप्लेस करना। भी ये कार तो आज खरीदोगे तो पैसा तो आज जाएगा साठ हज़ार किसी भी हालत में। अगर मुझे अगले साल रिप्लेस करना है, चलाने का तो लगेगा ही, मेंटेनेंस का सोलह हज़ार रुपया लगेगा, बेच देंगे। और बेचेंगे कितने का, बत्तीस हज़ार का, बत्तीस हज़ार रुपये में बेच देंगे। तो इतना पैसा लगा, इतना पैसा लगा, इतना पैसा आया, तो ये आ गया present value of cash outflow. अगर हर दो साल में रिप्लेस करें तो क्या दिक्कत है, साठ हज़ार तो लगा लगा, और सोलह हज़ार पहले साल का मेंटेनेंस का लगा, और दूसरे साल सर ये खर्चा लग रहा ना, मेंटेनेंस और रिपेयर दोनों अठारह और चार बाईस, तो सोलह हज़ार ये लगेगा और अठारह चार बाईस ये लगेगा। और दो साल बाद रखने के बाद बेचोगे ना भैया, मालूम है कितने की बिकेगी, चौबीस हज़ार की बिकेगी, वो चौबीस हज़ार यहाँ आ गया। सर मान लो हर तीन तीन साल में रिप्लेस करते हैं तो सोलह हज़ार ये लगेगा, बाईस ये लगेगा, और तीसरे साल का रिपेयर एंड मेंटेनेंस का ट्वेंटी एट ये लगेगा। और फिर मालूम है कार कितने की बिकेगी, फिर सोलह हज़ार की बिकेगी, और चार साल का ये खर्चा है। अब हम कैश आउटफ्लो देख रहे हैं, ये कैश आउटफ्लो दिख रहा है, ये, ये कैश आउटफ्लो, उस हिसाब से यार सबसे ज़्यादा पैसा तो यहाँ लग रहा है, तो यार सबसे कम पैसा यहाँ लग रहा है, तो ये वाला अच्छा नहीं, नहीं, ये कितने साल का कैश फ्लो, एक साल, ये दो साल, ये तीन साल, ये चार साल, तो इक्विवेलेंट तो करना पड़ेगा। ऑन एन एवरेज हर साल अगर हम चार साल तक के लिए होल्ड करते हैं तो हर साल का खर्चा कितना, तो सर फैक्टर से डिवाइड कर देंगे, ये फर्स्ट ईयर का, ये सेकंड ईयर का क्यूमुलेटिव फैक्टर, ये थर्ड ईयर का, और उस हिसाब से हमने इक्विवेलेंट पीवीसीओ निकाला।
और इसमें हमको ये वाला ज़्यादा अप्रोप्रिएट लग रहा है कि हर तीन तीन साल में रिप्लेस करेंगे, दैट्स इट। ये भी सी ए इंटर का क्वेश्चन है, देखा जाए। एक क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व वैसे ही है, रिपीट है, छोड़ दोगे चलेगा। क्वेश्चन नंबर एट, ये क्वेश्चन अलग है थोड़ा सा, ठीक है। ये ऑप्टिमल रिप्लेसमेंट साइकिल का क्वेश्चन नहीं है। बोल रहा company Y is operating an elderly machine that is already machine है और उससे चालीस हज़ार रुपये आ रहा है, और चालीस हज़ार रुपये कमिंग ईयर में भी आएगा और अगले साल भी आएगा, आने वाले साल में चालीस हज़ार आएगा और उसके अगले साल भी चालीस हज़ार आएगा, ठीक है भाई। ओल्ड मशीन है, ऐसा नहीं कि ओल्ड मशीन नहीं है, ओल्ड मशीन है आपके पास। अभी बेचोगे तो सब साहब ऐसा कि अस्सी हज़ार की बिक जाएगी, होल्ड करोगे तो फिर सत्तर हज़ार की बिकेगी, ठीक है। नई मशीन अभी अवेलेबल है भैया एक लाख पचास हज़ार की, ठीक है, और एक लाख पचास हज़ार अभी लगाओ और हर साल अस्सी अस्सी हज़ार रुपये आएगा, ठीक है। ये तो एक साल बाद लगाना एक लाख पचास हज़ार, तो दूसरे तीसरे चौथे साल में अस्सी, तीन साल तक अस्सी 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 हज़ार आएगा। कंपनी वाई आपसे पूछ रही है कि रिप्लेस करना अभी करना चाहिए कि फिर एक साल बाद रिप्लेस करना चाहिए। टैक्स को इग्नोर कर देना और दस परसेंट आप डिस्काउंटिंग रेट ले लेना। तो डिसीजन बिल्कुल सिंपल है, रिप्लेस नाउ या रिप्लेस वन ईयर लेटर। चलो अभी रिप्लेस करते, इसको भूल जाओ, अभी रिप्लेस करते तो सर एक लाख पचास हज़ार जाएगा आज, और बुक वैल्यू कुछ दिया नहीं है तो अस्सी हज़ार मिलेगा आज, तो इतना पैसा जाएगा। और हर साल आएगा अस्सी अस्सी हज़ार, कितने साल तक, तीन साल तक आएगा। तो ये पीवीसीआई आ गया, ये आ गया एन। अगर हम एक साल बाद रिप्लेस करते हैं तो एक लाख पचास हज़ार एक साल बाद जाएगा, एक साल बाद सत्तर हज़ार मिलेगा। लेकिन एक बात बताऊं, ओल्ड मशीन मैं एक साल बाद रिप्लेस कर रहा हूँ तो ओल्ड मशीन को तो अभी चलाऊंगा ना यार, तो उससे चालीस हज़ार तो आएगा। और एक साल बाद जब न्यू मशीन चलाऊंगा तो वो आने वाले और तीन साल तक कमा कर देगा अस्सी अस्सी अस्सी। तो इसमें एनपीवी ये आया। अभी वैसे तो डिसीजन नहीं लिया जा सकता क्योंकि ये जो कैश फ्लो ये तीन साल का, ये कैश फ्लो चार साल का, पर आईसीएआई ने यहीं ख़त्म कर दिया। बोलता भैया किसमें ज़्यादा पैसा है, बोले इसमें ज़्यादा है तो हमें हमें रिप्लेस करना चाहिए एक साल बाद। हालांकि मैं इससे खुश नहीं हूँ, पर मेरे खुशी से क्या फ़र्क पड़ता है इंस्टीट्यूट को। क्वेश्चन नंबर सिक्स बिल्कुल गंदा क्वेश्चन, सी ए सी ए इंटर का क्वेश्चन है और भगवान ही जानता है कि ये क्वेश्चन कैसे पढ़ाया हूँ मैंने, बिल्कुल बेकार क्वेश्चन, पर रोकर करना है, करना है। लिखा ए एन कंपनी जो है वो रिप्लेस करना चाहती है एग्जिस्टिंग मशीन।
Are to spend money on overhauling. A N company currently pay no taxes. Replacement cost of machine, अगर आप न्यू मशीन खरीद रहे हैं तो वो आपको नब्बे हज़ार की पड़ेगी, उस पर मेंटेनेंस कॉस्ट है दस हज़ार, हर साल आएगा, आठ साल तक आएगा, और आठ साल बाद आठवें साल के एंड में बीस हज़ार की मशीन बिक जाएगी। इसकी बात हो रही है अगर हम नई मशीन खरीदते हैं तो। एग्जिस्टिंग मशीन का मेंटेनेंस का खर्चा और कितने में बिक जाएगी वो बता रहा है। एग्जिस्टिंग मशीन को अभी बेचोगे ना तो चालीस हज़ार की बच बिकेगी, कोई मेंटेनेंस नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपका डिसीजन थोड़ा सा डिले हुआ कि नहीं यार एक साल बाद, एक साल रुकते तो भैया मेंटेनेंस भी लगेगा और सेल्वेज भी कम लगेगा, कम मिलेगा, ठीक है। अपॉर्चुनिटी कॉस्ट ऑफ कैपिटल है पंद्रह परसेंट, बताओ रिप्लेस करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। रट्टा मारना पड़ेगा प्योर। अब आईसी, और मैं रटवा रहा हूँ, आईसीएआई ने क्या किया, आईसीएआई ने सबसे पहले कैश आउटफ्लो निकाला है न्यू मशीन का, कि नब्बे हज़ार रुपये आज लग रहा है, मेंटेनेंस कॉस्ट इतना और बीस हज़ार सेल्वेज, तो ये है cash outflow. This is cost. कितने साल का है, आठ साल का। उसको उन्होंने इक्विवेलेंट कैश आउटफ्लो निकाला अट्ठाईस हज़ार छः सौ। उन्होंने कहा यार मान लो अट्ठाईस हज़ार छः सौ रुपये ये हर साल का है, अट्ठाईस हज़ार छः सौ रुपये कॉस्ट ऑफ मशीन है। यार कुछ भी, हाँ कुछ भी, अट्ठाईस हज़ार छः सौ कॉस्ट ऑफ मशीन है। बोले अगर हम आज बेचते हैं तो चालीस हज़ार की बिक जाएगी, अट्ठाईस हज़ार छः सौ की तो मशीन पड़ी, तो सर यहाँ तो हमारा पैसा चालीस हज़ार मिलेगा, उसमें से अट्ठाईस हज़ार छः सौ खर्च कर देंगे तो ग्यारह हज़ार चार सौ पहले साल हमको तो मिलेगा सर, ये तो फायदा है, एनपीवी पॉजिटिव है। ओके, पर सर अगर दूसरे साल की बात करो तो दूसरे साल हमको कितना लगाना, अट्ठाईस हज़ार छः सौ। सर अब तो लगेगा अट्ठाईस हज़ार छः सौ माइनस बेचने पे पच्चीस ही मिलेगा, तो सर टोटल मिलाकर छत्तीस सौ रुपये लग जाएगा एक्स्ट्रा, और दस हज़ार ये भी लगना है, तो वही किया, छत्तीस सौ रुपये यहाँ लगेगा, दस हज़ार यहाँ लगेगा। वैसे ही करते गए नाउ एक साल दो साल तीन साल चार साल, बिल्कुल बेवकूफ़ वही लग रट्टा मारो भाई, कोई ऑप्शन नहीं। बात समझ में ना, हर का हल्का सा रटवाने की कोशिश किया कि इंस्टीट्यूट ने कैसे किया। छोड़ सकते हो चाहो तो इस क्वेश्चन को। ओके, हर्ट्स एंड हिलियर मॉडल के विषय में बात करेंगे, ज़्यादा इन नाम पे जाऊंगा नहीं, इसमें आप लोग बहुत कंफ्यूज हो गए थे, तो बिल्कुल सिंपल तरीके से समझा दूंगा, ठीक है। चलो जी, बात करेंगे अब हिलियर मॉडल और हर्ट्स मॉडल। सबसे बड़ी दिक्कत की बात क्या है मालूम है कि यार पढ़ाते वक्त ना मैं हम लोग भूल जाते हैं कि उतना ही ज्ञान दो जितना आप संभाल पाओ। मैं सीधी सी बात बोल रहा हूँ, अभी हर्ट्स मॉडल और हिलियर मॉडल का नाम भी नहीं सुना है सीए, और उनसे कैपिटल बजटिंग बन रहा है, तो अभी वक्त है कि यार हम भी रट ले। बहुत ज़्यादा इसमें कन्फ्यूजन हो रहा है बच्चों को कि कब हर्ट्स मॉडल लगेगा कब हिलियर मॉडल लगेगा। तो सर ठीक है सर रटवा दो, वो ज़्यादा अच्छा है। एक बात समझना अच्छे से क्या काम हो रहा है। सबसे क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन को अच्छे से देखना प्लीज, यही समझना, टेंशन खत्म। हिलियर और या हर्ट्स मॉडल, इससे हमको कोई मतलब नहीं है, जो बोल रहा हूं वो समझ लो बस और एग्जाम दे दो जाकर। तो बोले इसमें जो इन्वेस्टमेंट लग रहा है वो पचास लाख रुपया का लग रहा है और पहले साल में इतना पैसा आएगा, उसकी प्रोबेबिलिटी दूसरे साल में इतना आएगा, तीसरे साल में इतना आएगा। तो company wishes to take into consideration all possible risk factor. सबसे पहले आपको एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है और डिस्काउंटिंग रेट रिस्क फ्री लिया है सिक्स परसेंट, एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालना है। तो सर एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते हैं और एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल लेते, कोई दिक्कत की बात नहीं है। Possible deviation in expected value, पता नहीं क्या मांग रहा है। How would standard deviation of present, ये शब्द सुनना, जहां भी standard deviation of present value distribution बोलेगा तो एक बात अच्छे से समझना कि आपको हर साल का कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है, हर साल के कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन और फिर उसका आपको प्रेजेंट वैल्यू करना है, दैट्स इट, खत्म बात। जब भी ये शब्द लिखा रहेगा, मैं आपको रटवा रहा हूं कि हाँ जी हिलियर याद रखना है मत रखो, हर्ट्स याद रखना है मत रखो। जब भी क्वेश्चन में बोलेगा standard deviation of present value distribution तो आपको स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है। कैसे निकालोगे? तो सर हर साल का हम कैश फ्लो निकालेंगे। यस, मैंने कहा ना, मैं अभी मैं बिल्कुल बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट में समझाने के चक्कर में नहीं हूँ। सर हर साल का हम कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालेंगे, ठीक है, कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन और उसका प्रेजेंट वैल्यू निकालेंगे, दैट्स इट। तो सर इसका मतलब है कि ये पूछ रहा होगा standard deviation of cash flow. Yes, start करें। सबसे पहले एक्सपेक्टेड एनपीवी कैसे निकालेंगे? सर हर साल के कैश एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लो। निकाल लिया मैंने, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करके एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लिया और उसका प्रेजेंट वैल्यू माइनस किया तो एनपीवी आ गया। दूसरा, मुझे हर साल का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा कैश फ्लो को। वो कैसे निकालते हैं? Fourteen minus twenty seven into point one, अठारह माइनस ट्वेंटी सेवन, इस तरह से हर साल के कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल रहा हूँ। फर्स्ट ईयर का आया nine point two four, second year का आया नाइन पॉइंट नाइन थ्री और थर्ड ईयर का आया एट पॉइंट सिक्स टू। ये फर्स्ट ईयर का है तो वन प्लस आर आ जाएगा, ये सेकेंड ईयर का है तो वन प्लस आर आ जाएगा, थर्ड ईयर का है तो वन प्लस आर आ जाएगा। यहाँ पावर टू हो जाएगा, यहाँ पावर थ्री हो जाएगा। पर दिक्कत क्या है, ये हमको वेरिएंस में दिखाना पड़ता है। तो वेरिएंस में दिखाना पड़ता है तो जैसे ही नाइन पॉइंट टू फोर को स्क्वायर किया तो one plus R automatic square हो गया और यहाँ टू की जगह क्या हो जाएगा फोर, और यहाँ भी स्क्वायर है तो थ्री इंटू टू सिक्स हो जाएगा। बस यही समझाने की कोशिश करो। बहुत सारे बच्चे बोलते हैं टू फोर सिक्स क्यों आया, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेनेशन दे नहीं सकता, रफली बताया हम। और ये हमारा कैश फ्लो है तो आंसर आ जाएगा। ये एक्चुअली वेरिएंस है, तो यहाँ वन की जगह टू, यहाँ टू रहता तो टू की जगह फोर, यहाँ थ्री, थ्री इंटू सिक्स, इस तरह से हो जाएगा।
सर हर्ट्स मॉडल कब लगेगा, हिलियर मॉडल कब लगेगा, भूल जाओ, अभी भूल जाओ, अभी याद करने का टाइम नहीं। बस मैंने बताया कि अगर ये शब्द लिखे रहेंगे possible deviation of standard deviation of present value distribution, present value distribution मतलब आपको हर साल का कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है और काम खत्म करना, बस खत्म। फिर तो ह-, क्या हर्ट्स भूल जाओ, हर्ट्स मॉडल हिलियर मॉडल भूल जाओ। सॉरी अभी ऐसा बोलना पड़ा क्योंकि कंफ्यूजन क्रिएट हो जाएगा, ठीक है सर। बाकी स्टैंडर्ड डेविएशन क्या है ये सब पढ़ लोगे। अब यहाँ ध्यान से देखो, टी वाई के सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर्टी है, क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर जीरो। सर यहाँ इनिशियल इन्वेस्टमेंट चार लाख चार लाख चार लाख हो सकता है, सी एफ ए टी आ सकता है एक लाख रुपए हर साल, एक एक लाख रुपए पाँच साल तक, या एक दस एक दस एक दस आ सकता है, या एक बीस एक बीस एक बीस एक बीस आ सकता है। सैलवेज बीस भी हो सकता है, पचास भी हो सकता था। एक्सपेक्टेड एनपीवी निकालो। एक्सपेक्टेड एनपीवी किसी भी तरीके से निकल सकता, पर एक सिंपल सी बात है, हर साल एक एक लाख आ सकता, तो इस सिनारियो के हिसाब से एनपीवी निकल सकता है कि सर निकल सकता है। इस सिनारियो हर साल एक दस एक दस दस, तो इससे भी एनपीवी निकल सकता है, इससे भी एनपीवी निकल सकता है। तो मैंने तीन एनपीवी निकाला। अल्टरनेटिव आप क्या कर सकते थे सर, हम एक्सपेक्टेड सीएफएटी निकाल लेते, एक्सपेक्टेड सेल्वेज वैल्यू निकाल सकते थे और एनपीवी निकाल सकते थे माइनस चार लाख करके, वैसे भी निकाल सकते थे। पर क्योंकि इस क्वेश्चन में बेस केस एनपीवी और वर्स्ट केस एनपीवी बोला है, इसलिए आप ज़्यादा अच्छा आप तीन एनपीवी निकालिए, ज़्यादा अच्छा है। और हमने तीन एनपीवी निकाल लिया। सबसे पहले हमने कहा कैश फ्लो एक एक लाख आ सकता है उसके हिसाब से, फिर हमने कहा कैश फ्लो एक दस एक दस आ सकता है उसके हिसाब से, और एक बीस के हिसाब से तीन एनपीवी निकल गई हमारी। अब इसमें बताने में आसानी होगी, यह है वर्स्ट केस एनपीवी और यह है, ये नहीं है, हाँ, यह है बेस्ट केस एनपीवी और यह है एक्सपेक्टेड एनपीवी, नॉर्मल एनपीवी। और एक्सपेक्टेड एनपीवी कैसे करोगे, प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करना, तो एक्सपेक्टेड एनपीवी आ जाएगा। ये है एक्चुअल में एक्सपेक्टेड एनपीवी three double nine double two. ये वर्स्ट केस है, ये बेस्ट केस है, और मल्टीप्लाई किया प्रोबेबिलिटी से तो ये आ गया वर्स्ट केस और बेस्ट केस, ठीक है सर। ओके, तो ये भी हो गया, ये भी हो गया। अब ये वहाँ काम की चीज़ है। देखो, the probability of occurrence of the worst case, worst case NPV आने की क्या प्रोबेबिलिटी है अगर कैश फ्लो परफेक्टली डिपेंडेंट है या कैश फ्लो इंडिपेंडेंट है। अब समझना, अब बेटे समझने वाली बात है। ये वाला पॉइंट अच्छा लगा मुझे, इसको बिना, इसको रटवा नहीं सकते, इसको समझाना ही पड़ेगा। भाई ऐसा है कि आप लगा रहे हो चार लाख, यस सर, आ कितना आ सकता है सर, आ एक लाख सकता है, वन पॉइंट वन ज़ीरो आ सकता है या फिर वन पॉइंट टू ज़ीरो आ सकता है।
अब परफेक्टली डिपेंडेंट का मतलब है सर इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, पॉइंट थ्री, इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव और इसकी प्रोबेबिलिटी पॉइंट टू। अब समझना, अगर एक लाख आया तो आगे एक लाख ही आएगा, इस बात की प्रोबेबिलिटी, इसको बोलते हैं परफेक्टली डिपेंडेंट। ठीक है, इसमें सबसे बुरा तो यही वाला दिख रहा है, तो point three into one into one into one, joint probability, joint probability point three into one into one into one, तो ये पॉइंट थ्री ही होगा सर। तो बस अगर परफेक्टली डिपेंडेंट है तो पॉइंट थ्री होगा। और सर इंडिपेंडेंट का मतलब समझाने की कोशिश कर रहा हूँ मैं, इंडिपेंडेंट का भी मतलब समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, अब समझ रहा हूँ इंडिपेंडेंट का मतलब। सर ये पॉइंट थ्री ये आ गया हमारा कितना, वन लाख। फिर तीन पॉसिबिलिटी है, यहाँ भी ये भी आ सकता है, पॉइंट फाइव भी आ सकता है, पॉइंट टू भी आ सकता है। फिर वर्स्ट, फिर तीन पॉसिबिलिटी है। मतलब यार ये डिपेंड नहीं कर रहा कि अगले साल इस कैश फ्लो पे अगले साल का कैश फ्लो डिपेंड नहीं है, अगले साल फिर तीन आ सकता है, फिर अगले साल तीन आ सकता है। तो बोल रहा वर्स्ट केस प्रोबेबिलिटी क्या है, point three into point three into point three into point three into point three, तो पॉइंट थ्री का फाइव टाइम्स कर दो कि तो आंसर आ जाएगा। दिस इज प्रोबेबिलिटी अगर इंडिपेंडेंट हो तो। हालांकि मैंने डिपेंडेंट इंडिपेंडेंट अच्छे से समझाया था, पर बच्चों का कहना है कि सर अभी वो हम कंफ्यूज हो रहा है, तो मैंने कंफ्यूजन आपका क्रिएट खत्म कर दी। ओके सर आगे चले, स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है sir. Standard deviation cash flow का निकालना है कि देखो क्या बोला है, क्या स्टैंडर्ड डेविएशन और प्रेजेंट वैल्यू डिस्ट्रीब्यूशन ऐसा शब्द लिखा है क्या? सर नहीं लिखा है, ज़्यादा दिमाग मत चलाओ। क्या आपके पास तीन एनपीवी ऑलरेडी निकला है? यस, उसी का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लीजिए, उसी का सीवी निकाल लीजिए, बात खत्म। ठीक है, यहाँ हार्ट्स और हिलिया लिखा रखा, ये आपको झेल कर नहीं हुआ तो ये सीधी सी बात है। तीन एनपीवी निकला हुआ है, उसी का मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लिया, उसी का मैंने सीवी निकाल लिया। आगे क्या बोल रहे हैं, एक लाइन और है शायद इस क्वेश्चन में। बोल रहे हैं अगर कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ये ज़्यादा है तो फिर बोले जब हम डिस्काउंटिंग लेस रिस्की, अच्छा लेस रिस्की है, अगर कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन इसके बीच में है, average project, coefficient of variation of X limited average project within the range of ये, if the coefficient of variation project is founded less risky, मतलब अगर इससे भी कम है, हमारा कितना निकला था पॉइंट नाइन जीरो, तो जो डिस्काउंटिंग रेट ले रहे हो दस परसेंट, दस परसेंट ना लेकर सौ बेसिस पॉइंट कम कर लेना, मतलब नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग करके एनपीवी निकालिए और बताइए कि प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट करे कि रिजेक्ट कर दे, हो जाएगा। यस सर, नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग किया और एनपीवी निकाल, एक्सपेक्टेड एनपीवी निकाल लोगे इसके बाद। ठीक है सर।
Question number thirty eight, okay sir, तो सत्तर लाख रुपया लगा रहे हो, ठीक है। कैश फ्लो फर्स्ट ईयर में ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, ये भी हो, सेकंड ईयर में, थर्ड ईयर में इन्वेस्टमेंट वाई, इसमें इतना पैसा लग रहा है, हर साल इतना भी आएगा, इतना आएगा, जो हर ये एक्सपेक्टेड कैश फ्लो है हर साल उतना उतना आएगा। एक्सपेक्टेड जो निकालोगे पाँच साल तक वही आएगा। अब क्या मांगा है, बोले आप सबसे पहले आप एनपीवी निकालिए, डिस्काउंटिंग रेट टेन परसेंट निकाल लेंगे। एनपीवी निकालने के बहुत सारे तरीके हैं, लेकिन हमें सेकंड जरा देखिए तो क्या बोला, standard deviation of present value distribution. जब भी बोलेगा standard deviation of present value distribution, एक बात मैंने कहा कि आपको हर साल के कैश फ्लो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना पड़ेगा। तो सर एक काम करते फिर, यस सर, पहले साल का एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते हैं, बिल्कुल सही। दूसरे साल का भी एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते हैं, क्योंकि स्टैंडर्ड डेविएशन तो निकालना पड़ेगा आपको। और सर तीसरे साल का भी एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाल लेते हैं और फिर हम एनपीवी निकाल लेते हैं। यहाँ तक कोई दिक्कत है कि नहीं? यहाँ हमने सीधा एक्सपेक्टेड कैश फ्लो निकाला मल्टीप्लाई करके, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर एनपीवी निकाला, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं। अब हमें स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना कैश फ्लो का, निकल सकता है कि यस सर, तीस माइनस पचास माइनस ये माइनस प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई, तो standard deviation of cash flow निकल गया फर्स्ट ईयर का, सेकंड ईयर का और थर्ड ईयर का। और फिर हमने उसका प्रेजेंट वैल्यू से काम कर दिया, तो ये आ गया स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ एनपीवी बोलते हैं इसको, ठीक है। और दूसरे वाले का भी आप ऐसे ही कर लेना, दूसरे वाले का भी उन्होंने ऐसा ही किया हो। कितना साल इसका लाइफ, कितना साल है सर? प्रोजेक्ट वाई का लाइफ कितना साल है ये मुझे दिखाई नहीं दे रहा है। ठीक है, जितना भी साल है वैसे ही कर देना, स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेना, हर एक साल का स्टैंडर्ड डेविएशन वैसे निकलेगा और काम हो जाएगा। मैंने आपको बता दिया कि क्या रूल्स है, दैट्स इट। एक टॉपिक है सिमुलेशन, उसका क्वेश्चन नहीं दिया है एक्चुअल में, और क्वेश्चन दिया है तो बहुत गंदा सा क्वेश्चन दिया है, उसमें पूरी तरह से कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं हो रहा है बच्चों को, तो मैं उस मैटर पे आपसे बात कर लूँ। सिमुलेशन का एग्जाम्पल सफिशिएंट है। यार कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट है एक लाख बीस हज़ार और डिस्काउंटिंग रेट है टेन परसेंट। अब दिक्कत क्या है कि यार सी एफ ई टी कितना आएगा हमको नहीं मालूम सर, कम भी हो सकता है ज़्यादा भी हो सकता है, साठ हज़ार भी हो सकता है, चालीस हज़ार भी हो सकता है, तीस हज़ार भी हो सकता है, और लाइफ पाँच साल भी हो सकती है, छः साल भी हो सकती है, सात साल, मतलब बहुत सारे फैक्टर है ना यार। और ऐसा भी है कि एक साथ सर साठ हज़ार भी हो सकता है, बिल्कुल चालीस भी तो हो सकता है। ऐसे जो है ना कॉन्सेप्ट समझा नहीं रहा हूँ यार, कॉन्सेप्ट के लिए यूट्यूब में क्लास रखे हैं, देख लेना अगर टाइम मिलेगा तो। मैं काम की बात कर रहा हूँ।
तो यार सर ऐसा है कि सी एफ ए टी कितना भी आ सकता, लाइफ कितनी भी हो सकती, कितनी भी हो सकती। चलो ना ट्रायल एंड एरर खेलते हैं, हर बार हर बार हर बार ट्रायल करते, ड्रिल, मॉक ड्रिल, और देखते हैं कि यार चलो क्या ऐसा बार बार करोगे ना तो हो सकता है कि सही निकल जाए। तो हम क्या कर रहे हैं, हम एक रैंडम नंबर लिखे कैश फ्लो का दो डिजिट में और लाइफ का। अब सबसे पहले जो प्रोबेबिलिटी है उसके हिसाब से हम रेंज दे रहे हैं। साठ हज़ार के लिए रेंज लिया हमने ज़ीरो टू ट्वेंटी नाइन, चालीस हज़ार के लिए आगे चले तो सर ये ट्वेंटी नाइन यहाँ तक हो गया, तो ये थर्टी टू, पहले इसको क्यूमुलेटिव करना पड़ेगा ना यार, चलो मैंने किया है, पहले हमने इसको क्यूमुलेटिव कर लिया ताकि रेंज देने में ईजीली हो। फिर जीरो टू ट्वेंटी नाइन यहाँ दिया और यहाँ थर्टी टू सेवेंटी नाइन दे दिया, आप समझ रहे हो ना, और यहाँ एटी टू नाइन्टी नाइन दे दिया। ऐसी रेंज किसका दे दिया, लाइफ का भी दे दिया। यहाँ तक बात समझ में आ गई है, मैं समझा ही नहीं रहा हूँ, मैं तो रिवीजन कर रहा हूँ। अब करना क्या है, दो रैंडम नंबर उठाना, उन्नीस उठाया और तीस उठाया। तो अब देखो उन्नीस यहाँ नाइनटीन है कहाँ सर, यहाँ है, मतलब सी एफ टी पहला चिट गो चिट निकाला, चिट्ठी निकाली मैंने, लॉटरी, और लॉटरी में पहले कैश फ्लो के लिए लॉटरी लगी नाइनटीन और सी लाइफ के लिए लॉटरी लगी थर्टी, दो नंबर है, तो नाइनटीन कहाँ फंसेगा सर, साठ हज़ार सी एफ ए टी आएगा और तीस कहाँ आएगा सर, छः साल लाइफ रहेगी। तो नाइनटीन और थर्टी के हिसाब से हमने सी एफ ए टी और लाइफ डिसाइड किया और हमने एन पी वी निकाला। फिर अगला दो और रैंडम नंबर ले लिया, पचपन और पैंतालीस, उसके हिसाब से फिर हमने कैश फ्लो निकाला, लाइफ लिया। इस तरह से हमने बार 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 एक दो तीन चार पाँच रैंडम नंबर लेकर एनपीवी निकाला और डिवाइडेड बाय पाँच से कर दिया, तो ये आ गया मेरा एवरेज एनपीवी। मतलब यार कुछ भी हो सकता है, उस हिसाब से हम काम कर रहे हैं, ठीक। और एक क्वेश्चन है यूटिलिटीज पे, टाइम पास है तो, पर हो पता नहीं आपकी किस्मत खराब है, पूछ ले तो। तो इसमें क्या होता है, यूटिलिटी का मतलब खुशी, ये जीरो है, जितना कैश फ्लो ज़्यादा जाएगा उतना ज़्यादा खुशी होगा, और जितना कैश फ्लो कम आएगा हमको दुख होगा। यूटिलिटी माइनस में मतलब दुख, यूटिलिटी प्लस में मतलब खुशी। और हमारा एक्सपेक्टेड यूटिलिटी क्या होना चाहिए, पॉजिटिव। तो अब आपको दे देगा कैश फ्लो और प्रोबेबिलिटी दे देगा, बोले चालीस हज़ार कैश फ्लो आएगा तो सर यूटिलिटी कितनी है साठ, तो इसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है पॉइंट फाइव, साठ इंटू पॉइंट फाइव। सर पंद्रह हज़ार कैश फ्लो, पंद्रह हज़ार मतलब चालीस इंटू पॉइंट थ्री, चालीस यूटिलिटी इंटू पॉइंट थ्री, और सर माइनस दस हज़ार मतलब minus twenty, twenty minus into point two, तो एक्सपेक्टेड यूटिलिटी आ गया थर्टी एट, तो प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड। क्या था सर ये खत्म भाई। Capital budgeting sir real option, real option अलग से डाल दे रहा हूँ ना यार, क्यों टेंशन ले रहा। अब एक काम करते इसके बाद IFM कर ले क्या? हाँ सर IFM कर लेते।
चलो जी बात करें IFM की, बिल्कुल छोटा सा चैप्टर, बिल्कुल छोटा सा। इसके लिए दो चैप्टर्स का नॉलेज होना ज़रूरी था, एक था कैपिटल बजटिंग और एक था forex. Sir international capital budgeting में होता क्या? कुछ नहीं भैया, आप बाहर प्रोजेक्ट कर रहे हो, बाहर प्रोजेक्ट कर रहे हो, डॉलर में खेल रहे हो, तो जो पैसा लगाओगे वो डॉलर में और जो आएगा वो डॉलर में। पर यार हम तो इंडिया वाले हैं, तो उसको हमको रुपीज़ में कन्वर्ट करा करना पड़ेगा। कुछ नहीं है, सीधा एनपीवी निकालना। तो इसमें एक तो इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग और दूसरा फंडिंग। कहाँ से फंडिंग? बाहर से फंडिंग उठाना है हमको। It means यार शेयर इंडिया में इश्यू करोगे तो रुपया आएगा, पर मैं कहता हूँ चलो ना यार यूएस में इश्यू करेंगे, तो यूएस में क्या इश्यू करेंगे और कैसे फंडिंग होगा, वो उसके क्वेश्चन है। तो इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग में हमें एनपीवी निकालना है। एनपीवी निकालने के दो तरीके, एक है होम करेंसी अप्रोच, एक है फॉरेन करेंसी अप्रोच। सर होता क्या है, एक बार थोड़ा सा समझा दोगे क्या? हाँ समझा दे रहा। होता ऐसे है, ये आप ठीक है सर, और आप विदेश में यूएस में प्रोजेक्ट लगा रहे हो, डॉलर में लगा रहे हो, डॉलर दस हज़ार, दस हज़ार कम बोला है, और सर हर साल आएगा डॉलर दो हज़ार आएगा, किसी साल तीन हज़ार आएगा, किसी साल पाँच हज़ार आएगा, किसी साल चार हज़ार आएगा। ठीक है, चार साल का प्रोजेक्ट है। अब यार दो तरीके हैं इसका एनपीवी निकालने की, इन सबको होम करेंसी में कन्वर्ट कर दीजिए, this is home currency approach, मतलब इनको रुपीज में कन्वर्ट कर दीजिए, और रुपीज में कन्वर्ट कर रहे हैं तो डिस्काउंटिंग रेट यहाँ इंडिया वाला यूज कर लेंगे। दूसरा तरीका है कि इनको हम रुपीज में कन्वर्ट नहीं करते हैं, इसी के बेसिस पर एनपीवी निकाल लेते हैं, तो फिर डिस्काउंटिंग रेट आप इंडिया वाला यूज नहीं कर सकते, डिस्काउंटिंग रेट में हमको कुछ एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। This is foreign currency approach. Foreign currency approach में फॉरेन करेंसी को ही डिस्काउंट कर देते हैं, और होम करेंसी अप्रोच में फॉरेन करेंसी को कन्वर्ट करते हैं होम करेंसी में और डिस्काउंटिंग करते हैं। टारगेट एनपीवी निकालना और ये डिसाइड करना कि प्रोजेक्ट करना चाहिए कि नहीं करना। इस पे एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू। बोले इंडियन कंपनी है भाई और यूएस में पैसा लगा रहा है, dollar one lakh sixty five thousand, one crore sixty five lakhs. इस पे ज़्यादा समय बर्बाद नहीं कर सकते, हमारे पास टाइम नहीं। ओके सर, प्रोजेक्ट है पाँच साल का और अभी स्पॉट रेट है सेवेंटी टू, ठीक है। All investment revenue will occur in dollar, ठीक है, और यूएसडी और आईएनआर का रिस्क फ्री रेट दिया आठ परसेंट बारह परसेंट, और ये डॉलर में कैश इनफ्लो दिया हुआ, रिक्वायर रेट ऑफ रिटर्न फोर्टीन परसेंट है। Assume require rate of return on the project is fourteen percent. Viability of project कौन सा, यूजिंग फॉरेन करेंसी अप्रोच। एक बात समझने की कोशिश करना।
ये जो डिस्काउंटिंग रेट है ये इंडिया का रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न 14% मतलब इंडिया का है, इंडिया का, और इंडिया में कमाई कितनी है 14%। अगर आप इन डॉलर्स को रुपीस में कन्वर्ट करते तो नो डाउट आप 14% से डिस्काउंटिंग कर सकते थे, बट यार हमारे यहाँ का रिस्क फ्री रेट हमारे यहाँ का क्या चल रहा है सर? हमारे यहाँ का चल रहा है 8%, ठीक है, और नहीं हम यूएस का चल रहा है 8 और हमारा क्या यहाँ का चल रहा है 12। तो भाई इसमें से रिस्क प्रीमियम 1.12, बात समझ में, बात बहुत बारीक बात है अगर देखोगे तो। सर आप क्या कर रहे हो, इसमें से मैं ये रिस्क प्रीमियम निकाल रहा हूँ सर, रिस्क प्रीमियम निकाल रहा हूँ, ये समझ में नहीं आता। तो भाई सिंपल सी बात मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें क्या कर रहा हूँ मैं सर, 14% कहाँ का रेट है, यहाँ का, तो इसमें से हटाया यहाँ का रिस्क फ्री रेट और वहाँ का रिस्क फ्री रेट ऐड कर दिया। अल्टीमेटली मैं रिस्क प्रीमियम निकाल रहा हूँ, मैंने ये रिस्क प्रीमियम हटाया 14% में 12% रिस्क फ्री है, सुनना ध्यान से, 12% रिस्क फ्री है और 14% रिस्की है, तो सर 2% प्रीमियम है ना, यस, बस 2% निकालने का एक तरीका है, रिस्क प्रीमियम 1.14 को डिवाइड कर दिया है 1.12 से, तो सर रिस्क प्रीमियम निकला और इसको हमने यहाँ ऐड कर दिया। कॉन्सेप्ट में ना जाओ ना सर, सीधी सीधी बात है, इंडिया वाले को डिवाइड करेंगे, यूएस वाले को मल्टीप्लाई करेंगे, तो डिस्काउंटिंग रेट आ गया 9.93 और डॉलर है उसको हमने मल्टीप्लाई किया, आंसर आ गया एनपीवी, और ये आ गया एनपीवी किस में आ गया, ये आ गया डॉलर में। ठीक है सर, बस इतना है कि जब डॉलर में एनपीवी आ जाता है तो ये एनपीवी मतलब प्रेजेंट वैल्यू, तो उसको फिर आप स्पॉट रेट से मल्टीप्लाई कर कर रुपीज़ में एनपीवी ला दिया करो, that's it. ठीक है, हाँ बोलो। हाँ सर, एनपीवी पॉजिटिव है तो प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड। अब क्वेश्चन ये बोल रहा है कि भैया ऐसा है सर कि अगर विथ होल्डिंग टैक्स होता 10% तो बताओ क्या होता। विथ होल्डिंग टैक्स होता 10% तो इतना डॉलर हमको मिलता नहीं, इसमें से 10% माइनस कर देते। तो इंस्टीट्यूट ने कहा कि यार इसमें से क्यों, ये पीवीसीआई है ना, इसी में से 10% माइनस कर देते, एक ही तो बात है। तो ये आ जाएगा आफ्टर विथ होल्डिंग टैक्स, उसमें से पीवीसी हो तो एनपीवी नेगेटिव है और एनपीवी नेगेटिव है तो project should be not be accepted हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 4, अच्छा क्वेश्चन है। देखा X Y X Y limited is engaged in large retail business in India, ठीक है।
और वो एक्सपांसन करना चाहता है कहाँ सर? अफ्रीका में एक्सपांसन करना चाहता है, वहाँ स्टोर वगैरह लगाना चाहता है। और अफ्रीका में इन्फ्लेशन का रेट है चालीस परसेंट और हमारे यहाँ इन्फ्लेशन का रेट है दस परसेंट। एक्स वाई जेड को ऐसा लग रहा है कि जो ये जो रेट है इन्फ्लेशन का ये फ्यूचर में होगा, ठीक है, यही चलेगा। Estimated projected cash flow in real term without inflation, without inflation दिया है मतलब इन्फ्लेशन जोड़ना पड़ेगा। इंडिया और अफ्रीकन कंट्री में पहले तीन साल, सर इंडिया में शुरू में जाएगा पचास हज़ार रुपया आएगा, फिर जाएगा पंद्रह सौ, दो हज़ार, पंद्रह सौ, मतलब पैसा जा ही रहा। और यहाँ सर शुरू में जाएगा दो लाख, पर यहाँ आएगा अफ्रीकन रेंट्स। आगे और कुछ बोला है कि आपका assume that the three year nominal cash flow, मतलब इन्फ्लेशन कंसिडर करना पड़ेगा। नॉमिनल कैश फ्लो बोल रहा है तीन साल बाद परपेचुअल हो रहेगा, ठीक है भाई। और आपको नॉमिनल कैश फ्लो और नॉमिनल डिस्काउंटिंग रेट यूज करना है, और ये आपको दिया है, आपको कौन सा रेट दे रखा है, स्पॉट रेट दे रखा है। You are required to calculate the NPV. सबसे पहले African rand cash flow are converted into rupees and discounted at risk adjusted rate. क्या कह रहा है, बोले भाई साहब ये जो है ना कैश फ्लो अफ्रीकन, अफ्रीकन कहाँ है भाई सर, अफ्रीकन ये है, इसको पहले कन्वर्ट कीजिए। और कौन सा कन्वर्ट कीजिए, बोले नॉमिनल कैश फ्लो को कन्वर्ट कीजिए इंडियन रुपीस में और डिस्काउंटिंग कीजिए। किस रेट पर, रेट निकालना पड़ेगा और इन्फ्लेशन रेट दिया हुआ है। तो सबसे पहले मैं एस्टिमेटेड स्पॉट रेट निकाल रहा हूँ यूजिंग परचेसिंग पावर पैरिटी, ठीक है, ठीक है सर। फॉरवर्ड रेट कैसे, स्पॉट रेट ये है, अफ्रीकन रेंट तो ऊपर अफ्रीका का रेट आएगा, ये आ गया, इसको यहाँ लिखा और ये आया, इसको यहाँ लिखा, तो सर ये रेट निकल गया एस्टिमेटेड स्पॉट रेट, यहाँ तक काम हो गया। अब दूसरा सबसे बड़ा काम, हमको टेबल बनाना पड़ेगा कैश फ्लो का, और सबसे पहले मैं अफ्रीकन रैंड्स लिखूंगा, ये है रियल, तो ये मैंने सबसे पहले टेबल में लिख दिया रियल। ये टेबल अच्छे से याद रख लो, ये रियल वाला लिख दिया। अब इसमें मैं इन्फ्लेशन जोड़ूंगा, इसमें तो नहीं आएगा, पर इसमें आएगा चालीस परसेंट, इसमें आएगा चालीस परसेंट प्लस चालीस परसेंट, और इसमें आएगा चालीस प्लस चालीस प्लस चालीस। तो ये क्या आ गया सर, ये नॉमिनल कैश फ्लो आ गया, पर ये अफ्रीकन रैंड्स में है। रेट आपको मालूम है, निकाला है, तो उसको कन्वर्ट कर दिया रुपीस में, ठीक है, ओके ओके सर। अब sir real cash flow India का भी ये है, पर इसको हमको दस परसेंट का इन्फ्लेशन हमने जोड़ दिया, इसमें दस, इसमें दस, दस, दस और इसमें दस, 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 और इन इसको और इसको ऐड कर दिया, तो ये आ गया total cash flow in rupees. Discounting बीस परसेंट से करना है, दिया हुआ है तो इसको हम चैलेंज करेंगे नहीं, ये नॉमिनल का है कि रियल है, दिया है तो आप इसको बीस परसेंट यूज कर लीजिए। और ये आ गया पीवीसीआई, और पीवीसीआई नेगेटिव है कि सर? हाँ नेगेटिव है, तो क्या हो गया, और उसने बोला है कि जो थर्ड ईयर का कैश फ्लो है वो परपेचुअल रहेगा, तो ट्वेंटी परसेंट से डिस्काउंट किया तो ये आ गया। ये कब का आया सर? ये थर्ड ईयर का आया। थर्ड ईयर के फैक्टर से मैं हमने मल्टीप्लाई कर दिया तो ये आ गया। और फिर हमने क्या किया, इसको और इसको प्लस कर दिया तो एनपीवी अभी भी नेगेटिव है, तो हमें प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए। आ सकता है भाई क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर फाइव पढ़े सर, हमारी बुक में वो फाइव के आसपास होगा, देख लेना आप। लिखा X Y Z a company based in India. Sir X Y Z कोई कंपनी है इंडिया की और मैन्युफैक्चर कर रही very high quality modern furniture and sell to a small number of retailer India और नेपाल में बेचती है, ठीक है। टफ कंपटीशन है, ये सब कहानी बता रखा है, वो हमने क्वेश्चन ना जाने कितनी बार पढ़ा है। अ, नेपाल से इंपोर्ट किया जाएगा वुड और फर्नीचर बना के नेपाल में भी बेचा जाएगा और इंडिया में भी बेचा जाएगा। तो सर नेपाल से इंपोर्ट कर रहे हैं तो वहाँ की नेपाली करेंसी है, ठीक है। और ये सब नॉमिनल दे रखा तो टेंशन खत्म। रियल दिया होता तो हमें नॉमिनल में कन्वर्ट करना पड़ता, ये तो यार उन्होंने नॉमिनल ही दे रखा है और मिलियंस में है। और सर यहाँ भी फर्नीचर बेचोगे नेपाली करेंसी और यहाँ भी बेचोगे, और डिस्काउंटिंग रेट नौ परसेंट है और सारी Nepali customer invoice in Nepali currency, ठीक है। और Nepali currency cash flow are converted in Indian rupees at forward rate. तो फॉरवर्ड रेट है कहाँ? बोले फॉरवर्ड रेट के लिए हम आपको दे रहे हैं ना, हम आपको इन्फ्लेशन का रेट दे देते हैं तो। और स्पॉट रेट क्या फॉरवर्ड रेट निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हो। इधर निकाला है फॉरवर्ड रेट, निकाला ही नहीं क्या? मेरे ख्याल से फॉरवर्ड रेट ये निकल गए, आप निकाल सकते हो, आप निकाल लेना दोस्तों, ठीक है, ओके। परचेसिंग पावर पैरिटी का नॉलेज चाहिए। अब सबसे पहले ऊपर टेबल में नेपाली करेंसी लिखेंगे, यस, उसको एक्सचेंज रेट से कन्वर्ट करेंगे तो कैश फ्लो इन रुपीज जाएगा। कैश फ्लो इन इंडिया का तो दिया ही हुआ है ये वाला, दोनों को ऐड कर देंगे और नाइन परसेंट से डिस्काउंटिंग कर देंगे तो एनपीवी नेगेटिव आ गया। दूसरा बोल रहा है मॉडिफाइड आईआरआर, मॉडिफाइड आईआरआर पूछा है उसने कि सर आप मॉडिफाइड आईआरआर बताइए। तो मॉडिफाइड आईआरआर का मतलब है कि भैया आज पैसा इतना जा रहा है, इतना ही जा रहा है ना, और ये आएगा फर्स्ट ईयर के, इसको इन्वेस्ट करेंगे, इसको इन्वेस्ट करेंगे, इसको इन्वेस्ट करेंगे, किस परसेंट पे? नाइन परसेंट पे। नाइन परसेंट ये दो साल के लिए, एक साल के लिए, और ये तो इन्वेस्ट होगा नहीं, तो वो पैसा जमा कर रहा हूँ, जैसे रियलाइज्ड यील्ड था ना वैसे ही जो आया उसको नाइन परसेंट पे यहाँ आ गया, इसको भी नाइन परसेंट पे यहाँ आ गया, और इन तीनों को जोड़ दिया। अब आप लगा कितना रहे हो? पंद्रह हज़ार छः सौ पच्चीस, और तीन साल में इतना आ रहा है, तो बताइए आप कितना रिटर्न कमा रहे हो। This is modified IRR, यहाँ का है नहीं है हिस्सा, ये सी ए इंटर का है।
तो यहाँ पढ़ाना पड़ रहा वो अलग बात है। क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है वो टेक्निकली रॉन्ग क्वेश्चन है, पर चलो बताना तो पड़ेगा, एक बार देख ले। सर डीडी लिमिटेड एक कंपनी है, ठीक है जी, बैग बनाती है इंडिया में, बहुत महँगा है लेदर, तो यूएस से सप्लायर कर रहा है लेदर, ठीक है भैया, और बेच रहे होगे तो यूएस से सप्लायर, यूएस से बुला रहे तो पच्चीस लाख रुपया, पच्चीस लाख डॉलर जा रहा है। हम यूएस में भी बेचेंगे, अभी वाला क्वेश्चन है, और इंडिया में भी बेचेंगे। इस पॉइंट की वजह से मैं क्वेश्चन करवा रहा हूं जो कि मैं रटवाऊंगा गलत है। If not imported cost of leather to be purchase in India, इसका मतलब मुझे ऐसा लग रहा है अगर हम ये इंपोर्ट नहीं करते तो इंडिया से परचेस करते, वो ऐसा नहीं किया इंस्टीट्यूट ने। इंस्टीट्यूट ने क्या किया, उन ये कहा कि देखो भाई ऐसा है कि हम इंडिया यूएस से तो इंपोर्ट करते हैं बल्क में, पर जो हम यूएस से इंपोर्ट नहीं कर पाते हैं उन लेदर को हम इंडिया से भी खरीदते हैं। टोटली गलत है। मतलब सर ये कॉस्ट हो गया, यस, और ये भी कॉस्ट हो गया, यस, ये कॉस्ट हुआ तो ये ब्रैकेट में लिखा होना चाहिए था, बिल्कुल सही, पर क्या कर ले, बाकी वही है और बाकी इसके बाद क्वेश्चन बना लोगे। बस मैंने बताया ना, यहाँ इन्होंने कॉस्ट ले रखा। Question number seven, question number seven अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा भी क्वेश्चन है, पढ़े। देखा, multinational company is planning to set up a subsidiary company in India. ठीक है भैया, कोई यूएस की कंपनी है और इंडिया में अपनी सब्सिडरी ओपन करना चाह रही है, ठीक है। अ, पहले ये एक्सपोर्ट करते थे, यूएस वाले पहले इंडिया में एक्सपोर्ट करते थे, अब अपनी सब्सिडरी ओपन कर रहे हैं। In view of growing demand of its product and competition from MNC, initial project cost लगेगा डॉलर, डॉलर फाइव हंड्रेड मिलियंस, तो डॉलर फाइव हंड्रेड मिलियंस लगने वाला है, dollar five hundred millions cost of project. इसके अलावा बोले वर्किंग कैपिटल का लगेगा पचास मिलियन, वर्किंग कैपिटल का लगेगा पचास मिलियन, ये भी बात समझ में आ गई। आ, आगे क्या लिखा है, स्ट्रेट लाइन मेथड डेप्रिसिएशन है, डेप्रिसिएशन का मेथड कौन सा लेना है सर, एस एल एम लेना है, लाइफ है पाँच साल और सेल्वेज है जीरो, ठीक है, ये लिखा होगा। बोले अभी जो है हम एक्सपोर्ट करते हैं और अभी जो एक्सपोर्ट करते हैं सेलिंग प्राइस है अस्सी और वेरिएबल कॉस्ट है। अभी भाई साहब जब वो फैक्ट्री नहीं खोल रहे हैं ना, अगर मैंने कहा वो फैक्ट्री नहीं ओपन कर रहे तो एक्सपोर्ट कर रहे, और एक्सपोर्ट करने पे कंट्रीब्यूशन कितना कमाते हैं, बोले वो चालीस रुपए कंट्रीब्यूशन का कमाते हैं। अब जब फैक्ट्री यहाँ ओपन कर लोगे तो ये एक्सपोर्ट होना बंद हो जाएगा, ठीक है। CFO has estimate the following operating and other, ठीक है, variable operating cost dollar twenty per unit, ठीक है, बना रहे हो ना, ठीक है, बीस। एडिशनल फिक्स कॉस्ट है dollar three million per annum and allocated fix cost, allocated fix cost कभी भी डिसीजन मेकिंग में काम नहीं आती, एडिशनल फिक्स कॉस्ट काम आ जाएगी। प्रोडक्शन कैपेसिटी है पाँच मिलियन यूनिट से बनाओगे, तो सर हमें बनाना कितना, पाँच मिलियन यूनिट्स, वेरिएबल कॉस्ट है, फिक्स कॉस्ट है, सेलिंग प्राइस दिया नहीं है वैसे भी। एक्सपेक्टेड यूजफुल लाइफ है पाँच साल, डेप्रिसिएशन के काम आएगा। वर्किंग कैपिटल, एग्जिस्टिंग वर्किंग, अच्छा पहले से वर्किंग कैपिटल लगा हुआ, एक्सपोर्ट वाला बिजनेस कर रहे हैं तो पहले से पंद्रह मिलियन का वर्किंग कैपिटल लगा हुआ है, हालाँकि हमें पचास मिलियन की जरूरत थी, पर कितना लगा हुआ, पंद्रह मिलियन लगा हुआ है, ठीक है, तो एक्स्ट्रा ही तो लगेगा थर्टी फाइव मिलियन। ये वाला पॉइंट अच्छा है। Export of the product in the coming year, बोले एक्सपोर्ट जो दो लाख यूनिट्स, दो लाख मिलियन यूनिट्स कर रहे थे ना, बोले अब आने वाले साल से वन पॉइंट फाइव मिलियन ही होगा, उसकी वजह उन्होंने बताया है। तो आगे से मेरा जो रेवेन्यू का लॉस होगा वो वन पॉइंट फाइव मिलियंस पे होगा। सर मांगा क्या है, टैक्स का रेट है पैंतीस percent, require rate of return है बारह percent, no variation in the exchange rate, ठीक है, और विथ होल्डिंग टैक्स वगैरह कुछ नहीं, एनपीवी निकालिए। तो ये क्वेश्चन एक्चुअल में कैपिटल बजटिंग का है, एक्चुअल में ये फॉरेक्स का क्वेश्चन तो है नहीं है। चलो भाई अभी हम एक्सपोर्ट करते हैं, मान लो हम एक्सपोर्ट करते तो वन पॉइंट फाइव मिलियन कितने का बेचते, अस्सी, सेलिंग प्राइस हम अस्सी ही मानेंगे, और वेरिएबल कॉस्ट साठ, तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स आ जाता, डेप्रिसिएशन है नहीं, एक्सपोर्ट वाला काम है तो थर्टी परसेंट टैक्स, यही पैट है और यही सी एफ ए टी है। अगर हम प्रोजेक्ट करते तो पाँच मिलियन यूनिट अस्सी के हिसाब से बेचते, वेरिएबल कॉस्ट बीस रुपये लगती, बीस डॉलर जो भी है, और फिक्स कॉस्ट तीस, दो सौ सत्तर आ जाता, डेप्रिसिएशन हो गया, पीबीटी आ गया, टैक्स आ गया। तो अब सोचो न्यू फैक्ट्री खोलने से दो सौ दस पॉइंट फाइव जीरो मिलियन का सी एफ ए टी, और अगर नहीं खोलते तो थर्टी नाइन का, तो इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी कितना आ गया, one seventy one point five zero. अब एन पी वी निकाल लेते हैं, शुरू में कितना जाएगा डॉलर फाइव हंड्रेड, और एक्स्ट्रा इंक्रीमेंटल वर्किंग कैपिटल कितना आ रहा है थर्टी फाइव। हर साल इंक्रीमेंटल सी एफ ए टी ये आएगा और इंक्रीमेंटल वर्किंग कैपिटल थर्टी फाइव आएगा। इंक्रीमेंटल वर्किंग कैपिटल आपको पता है, ठीक है सर। तो एनपीवी पॉजिटिव है, project should be accepted. Question number eleven, question number eleven भी अच्छा है। देखिए सर, कोई यूएस बेस्ड कंपनी है और वो सॉफ्टवेयर, सिंपल सी बात है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम हो रहा है। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट का काम कहाँ हो रहा है सर? इंडिया में हो रहा है। यहाँ लेबर सस्ते मिलते हैं, ठीक है, और सॉफ्टवेयर बनाकर इंडिया से सॉफ्टवेयर बना के ये कंपनी वापस ले जा लेगी, भैया वापस ले जाकर ये यूएस में बेच देगी। तो इंडिया वाले पागल है क्या, टैक्स मांगेंगे? बोले टैक्स क्यों देंगे, हम तो इधर बाहर बेच रहे हैं भैया। बोले हम एक मानेंगे कि आपने बनाया और बनाते तो किस रेट पर हम इसको इंडिया से बेचते, दिस इज ट्रांसफर प्राइसिंग। हम ये मानेंगे क्योंकि हमको टैक्स की वसूली करना है, तो हम आपसे मानेंगे कि सेल्स हो रहा है डॉलर दस मिलियंस का, ताकि हम आपसे टैक्स की वसूली कर पाए। ओके, आप फिर बाहर कितने में बेच रहे हो, हमारे काम की चीज नहीं। यूनिट एक साल के लिए रहेगी, सॉफ्टवेयर डेवलप दिस फ्रेम में हो जाएगा, टैक्स का रेट है थर्टी परसेंट और विथ होल्डिंग टैक्स है टेन परसेंट और एलिजिबल नहीं है यूएस में। सॉफ्टवेयर जो सोल्ड होगा वो इधर जो मार्केट में बेचेगा वो बारह मिलियन का बेचेगा। मैंने चित्र बनाया हूँ कि नहीं बनाया। अदर एस्टिमेटेड ये दे रखा है, रेंट दिया है और मैन पावर कॉस्ट दे रखा है, एडमिशन कॉस्ट दे रखा है और पूछ रहा है कि बताइए वायबल है कि नहीं है। सबसे पहला काम कि भाई सॉफ्टवेयर बनाने में कितना खर्चा आ रहा है, दैट्स इट, टैक्स वैक्स सब मिलाकर सॉफ्टवेयर बनाने में कितना खर्चा आ रहा है इन डॉलर्स। तो पहले रुपीस रुपीस वाला देख ले सर, एक तो ये खर्चा रहा रेंट का और मैन पावर का टोटल कर लेंगे और एडमिनिस्ट्रेशन का, और टैक्स भी तो लगेगा, तो सर इसको एक बार कॉस्ट ले लेते हैं। तो ट्रांसफर प्राइसिंग है दस मिलियन डॉलर और उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं फोर्टी एट से, तो हम मानेंगे कि सेल्स हुआ इतने का। हम क्या मानेंगे, इंडिया, इंडियन गवर्नमेंट मान रही है, और कॉस्ट लगा इतना, तो सर प्रॉफिट बिफोर टैक्स आया, टैक्स माइनस हुआ तो प्रॉफिट आफ्टर टैक्स आया, और जो ये है इस पे विथ होल्डिंग टैक्स लगेगा। अब जोड़ लीजिए सबको सर, कॉस्ट ये, इनकम टैक्स ये, विथ होल्डिंग टैक्स ये, तो टोटल मिलाकर कॉस्ट इतना लग रहा है सॉफ्टवेयर बनाने के लिए, टैक्स वैक्स सब मिला के, और डॉलर का रेट है फोर्टी एट, तो टोटल मिलाकर हमको सॉफ्टवेयर बनाने का इतना मिलियन कॉस्ट लग रहा है, जबकि हमको बारह मिलियन में बेचना है। तो ठीक है, बनवा लीजिए, प्रोजेक्ट शुड बी एक्सेप्टेड। ठीक है, तो ये था इंटरनेशनल कैपिटल बजटिंग। फिर तो जितना भी करो कम ही है। और ये क्वेश्चन है जीडीआर एडीआर वाला, इसको देखना पड़ेगा, करेगा। बोल रहा रघु लिमिटेड, याद रखना जीडीआर एडीआर क्या है सर, हमको बाहर से पैसा फंडिंग करना, हमको बाहर से पैसा उठाना है, ठीक है। तो भाई एक्सपांड करना चाहता ऑपरेशन और इंस्टॉल करना चाहता manufacturing plant in US, US में ही हम प्लांट लगाना चाहते हैं। हमें eight point eight two millions dollar की जरूरत है नेट ऑफ इश्यू एक्सपेंसेस, ठीक है। तो आपको जीडीआर इश्यू करने का सोचे और जीडीआर इश्यू करोगे तो फ्लोटेशन कॉस्ट टू परसेंट, तो एट पॉइंट एट टू हमको चाहिए नेट, मतलब इसको ग्रॉस अप करना पड़ेगा डिवाइडेड बाय नाइन्टी एट परसेंट। तो बताओ हमको जीडीआर कितने रुपए के इश्यू करना पड़ेगा, eight point eight two divided by ninety eight percent. Sir हमें नाइन मिलियन के जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा, ठीक है। तो पहला तो होगा कि आप बताइए जीडीआर कितने के इश्यू हो गए, नाइन मिलियंस के। कॉस्ट ऑफ जीडीआर पूछ रहा है, नंबर ऑफ जीडीआर। अब नंबर ऑफ जीडीआर देखते हैं।
जीडीआर कितने में इश्यू होगा सर, शेयर कितने का है? बोले एक जीडीआर में दो शेयर होंगे, तो 360 इंटू टू, ठीक है, पर ये शेयर 10% डिस्काउंट पे हो गए, इंटू नब्बे परसेंट बस। और अच्छा ये रुपीज़ में आएगा, 360 इंटू टू इंटू नब्बे परसेंट, तो सिक्स फोर्टी एट का जीडीआर इन रुपीज़, और इसको हम 72 से डिवाइड कर देंगे, डिवाइडेड बाय 72, तो ये आ गया है हमें नाइन डॉलर का एक जीडीआर पड़ रहा है। तो उस हिसाब से हमें 1 मिलियन जीडीआर इश्यू करना पड़ेगा, 1 मिलियन जीडीआर इश्यू करना। अब कॉस्ट ऑफ जीडीआर बोल रहा है, तो चेक करो, चेक करो, चेक करो, चेक करो, dividend, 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 dividend कितना मिल रहा है? 20%, ये तो इंडियन रुपीज़ में मिलेगा 20%, फेस वैल्यू है 100, 100 का 20% कितना होता है? 20, और क्योंकि दो शेयर्स है तो हमको डिविडेंड मिलेगा 40 रुपये। और जीडीआर कितने में इश्यू हो रहा था, तो ये हमने निकाला जीडीआर 648, सर 648 कैसे आ रहा है ज़रा बताओगे भाई? सीधा दिख रहा है ना, 360 इंटू टू इंटू डिस्काउंट पे इश्यू है 90%, ये आ गया 648। और नेट प्रोसीड्स 648 में आपका फ्लोटेशन कॉस्ट भी कट जाएगा इंटू 98%, तो नेट हमको इतना मिलेगा। अब के डी के ई निकालते 40 डिवाइडेड बाय दिस, 40 डिवाइडेड, और ग्रोथ रेट है 12%, तो 18.3% पड़ रहा है कॉस्ट ऑफ जीडीआर। अब उनका कहना है कि यार बैंक में मान लो आपको 12% के हिसाब से लोन मिल जाता है, तो अब हम जीडीआर क्यों इश्यू करेंगे, वहाँ की बैंक से 12% के हिसाब से लोन ले लेंगे, उसकी वजह से हमारा 6.30 परसेंटेज बच जाएगा। बिल्कुल सिंपल टॉपिक था इंटरनेशनल फाइनेंशियल मैनेजमेंट। मुझे समझ में नहीं आता कि लोग इस चैप्टर को क्यों छोड़ के जाते हैं। अगला टॉपिक उठा रहे हैं Security Analysis, और Security Analysis के बाद Risk Management, बस खत्म करें। चलो जी अगला टॉपिक लेके चलते हैं हम Security Analysis. Security Analysis में थोड़ा बहुत थियोरी है, एक फंडामेंटल एनालिसिस है, टेक्निकल एनालिसिस है। हम बहुत ज़्यादा थियोरी पर फोकस नहीं कर रहे हैं। हमारा टारगेट है न्यूमेरिकल, और न्यूमेरिकल में हमें दो चीज़ें करना, एक है मूविंग एवरेज और एक है efficient market hypothesis. Moving average का एक ही क्वेश्चन और एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस के दो क्वेश्चन हैं। ये क्वेश्चन छोड़ नहीं सकते, आपको करके जाना होगा। ओके सर, तो सबसे पहले मूविंग एवरेज की बात करें, दो टाइप के मूविंग एवरेज है, सिंपल मूविंग एवरेज और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। जो आएगा बेटे, जो क्वेश्चन दिया गया है और जो आया है आज तक, सिंपल मूविंग एवरेज से कुछ नहीं आया, आया है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। तो मूविंग एवरेज है क्या?
वो धीरे से डिस्कस कर रही है। सबसे पहले कैलकुलेशन सीख ले। सर आ, ये डेज दे रखा है और दस दिन का प्राइस दे रखा है, ठीक है सर, और ये प्राइस दे रखा है और हमसे मांग रहा है five days simple moving average. Sir question आता नहीं है तो पढ़ा क्यों रहा है, क्योंकि इसके बिना एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आपको नहीं बनेगा। तो सर बोला है five days simple moving average निकालना, तो कुछ नहीं करना, आपको एक से पाँच तक का एवरेज करना है, ठीक है। और फिर ये कौन से दिन का मूविंग एवरेज आ जाएगा, फिफ्थ डे का। ऐसे फिर दो से छः तक का एवरेज करना है, सिंपल। सर एवरेज करके करना क्या है, मैंने कहा ना अभी इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि यूज क्या होने वाला, सबसे पहले कैलकुलेशन समझ लें, और वही मैंने किया है। मैंने सबसे पहले एक से लेके पाँच तक का ये एवरेज आ गया, फिर दो से लेके छः तक का कर लिया, पाँच पाँच दिन का मैं एवरेज निकालते जा रहा हूँ। अब सर इसका यूज क्या है, इसका यूज मैंने समझाया हूँ कि देखो एवरेज से हमें इंडिकेशन मिलता है, ये दिख रहा है आपको, यस, ये आपको प्राइस दिख रहा है, ये सिंपल मूविंग एवरेज दिख रहा है, ये शॉर्ट टर्म है, ये लॉन्ग टर्म है, और इससे इंडिकेशन मिलता है कि यार अब कब हमको बेच देना चाहिए मूविंग एवरेज से, क्योंकि मूविंग एवरेज स्मूथ होता है। सर समझ में नहीं है, अभी समझने की बात नहीं, अभी इंपॉर्टेंट है calculation, this is most important, इसको थोड़े अच्छे से कर लेना। एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज एग्जाम में आने के चांसेस है, प्लीज अच्छे से करना। एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज क्या बताता है और निकलता कैसे? बोले प्रीवियस एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लेना, फिर इन दोनों के बीच का डिफरेंस लेना और एडजस्टमेंट फैक्टर लेना। सर क्या बोल रहे हैं जरा समझाओगे? मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ एग्जाम्पल से, अब ध्यान से समझना। जैसे ये सत्ताईस आठ है, अट्ठाईस आठ है और उनतीस आठ है, तीन दिन का मैंने प्राइस लिया, तीस रुपये, पच्चीस रुपये, बत्तीस रुपये, ठीक है। इसके पहले एक डेट थी छब्बीस आठ को आपने मूविंग एवरेज निकाला, मूविंग एवरेज ले लिया आपने, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, वो आपको कैलकुलेट करके दिया है, या तो आपने कैलकुलेट कर लिया, अगर नहीं दिया तो हम सिंपल मूविंग एवरेज यूज कर सकते हैं, ठीक है। और वो था सत्ताईस रुपये। इसका मतलब हम ये कहना चाहते, एवरेज का मतलब, एवरेज का मतलब यार जो पास्ट में हुआ वह फ्यूचर में होगा, और हमारा अनुमान है कि फ्यूचर में छब्बीस आठ का मूविंग एवरेज निकला सत्ताईस रुपए, तो हम ये कह रहे हैं कि फ्यूचर में सत्ताईस तारीख को सत्ताईस रुपए प्राइस होगा, पर प्राइस कितना हो गया तीस। क्या एरर आ गया? यस। तो उस एरर को हम एडजस्टमेंट करेंगे। अब हम निकालेंगे कि यार आगे क्या एवरेज होना चाहिए, तो हमने कहा देखो भैया आगे क्या एवरेज होना चाहिए, सत्ताईस तारीख को निकाल रहे हैं हम एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, वो कब के लिए निकाल रहा है, अट्ठाईस के लिए, कि अट्ठाईस को क्या होना चाहिए प्राइस। तो हमने कहा यार सत्ताईस, अब यहाँ मैं ठीक कर रहा हूँ यार, हमारा अनुमान था कि सत्ताईस रुपये होना चाहिए, पर हो कितना गया तीस, तो सर तीन रुपए का डिफरेंस आया।
तो हमने कहा यार ये तीन रुपए ऐड कर देते पर पूरा तीन ऐड नहीं होगा। मैं फिर से बोल रहा हूँ स्मूथ होना चाहिए, इसलिए हमने एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई किया। मैं फिर से बोल रहा हूँ, वैसे तो एडजस्टमेंट पूरे तीन रुपए से होना चाहिए पर तीन से नहीं होगा, हमको कुछ फैक्टर लेना पड़ेगा जिसको बोलते हैं adjustment factor. Sir adjustment factor दिया रहेगा क्या? यस। और सर नहीं दिया रहेगा तो एडजस्टमेंट फैक्टर निकालने का फॉर्मूला है टू डिवाइडेड बाय एन का मतलब number of days, number of days कितने दिनों का निकाल रहे हो, प्लस वन। ये वैसे तो दिया रहेगा पर पिछले किसी अटेम्प्ट में क्वेश्चन आया जिसमें नहीं दिया रहता था, ठीक है सर। तो एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई किया, हमने कहा ये होना चाहिए एक्सपो अगले दिन का प्राइस, पर सर अगले दिन तो यार पच्चीस हो गया, तो ठीक है फिर एडजस्टमेंट करेंगे twenty eight point nine five, हमारा अनुमान ये था, पर सर ये तो यार डिफरेंस है, कम हो गया। तो मैंने देखो यहाँ क्या लिखा, क्लोजिंग प्राइस, ये वाला closing price minus previous exponential moving average और एडजस्टमेंट फैक्टर से मल्टीप्लाई कर दिया। तो अट्ठाईस पॉइंट नाइन फाइव मेरा गलत एस्टिमेशन हुआ, एस्टिमेशन होना चाहिए था twenty six point three eight. अब हमने कहा अब आने वाले दिन में प्राइस होगा twenty six point three eight पर हो गया यार थर्टी टू, तो फिर इसको मैं ठीक करूंगा। मैंने कहा, मैं कहूंगा यार twenty six point three eight होना चाहिए था पर यार हो गया ज़्यादा, तो हमको इसको एडजस्ट करना पड़ेगा और हमने यहाँ डिफरेंस को पॉइंट सिक्स फाइव से मल्टीप्लाई कर दिया। सीधी सी बात है, बहुत ज़्यादा मुश्किल फॉर्मूला नहीं। और सर अगर ये एक्सपोनेंशियल एवरेज प्रीवियस, प्रीवियस वाला दिया रहेगा कि हंड्रेड परसेंट, सर नहीं दिया होगा तो फिर आप सिंपल मूविंग एवरेज को यूज कर सकते हैं, ठीक है। और इसकी मदद से हमें सिग्नल मिलता है कि हम मार्केट किस ओर जा रहा है। ये क्वेश्चन है भाई साहब, ये क्वेश्चन सर करके जाना होगा किसी भी हालत में। Sir closing value of BSE Sensex दे रखा है छः से सत्रह तक, ये क्लोजिंग वैल्यू हमको यही चाहिए था। जिस दिन ट्रेडिंग नहीं हुई है उसकी बात नहीं करेंगे। एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आपको निकालना है during the above period, thirty days simple moving average दे रखा तीस हज़ार, यही तो चाहिए था हमें। यहाँ का सिंपल मूविंग एवरेज तीस हज़ार रुपये दे रखा है और वैल्यू दे रखा है, एक्सपोनेंशियल वैल्यू हमको चाहिए था, ये दे रखा है zero point zero zero six two दे रखा है, ठीक है। अब मुझे इस दिन का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज निकालना है, तो कैसे निकलेगा सर? इस दिन कैसे निकले, तीस हज़ार तो रहेगा रहेगा, यस, प्लस क्लोजिंग प्राइस क्या हो गया two nine five two two minus क्या कर दोगे प्रीवियस वाला तीस हज़ार, ये डिफरेंस, डिफरेंस को एडजस्ट करना पड़ेगा। इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे, एडजस्टमेंट फैक्टर से, पॉइंट जीरो सिक्स टू से। बस इसी तरह से आपको काम करते जाना है और काम करते गए। आप समझ गए ना कि मैं क्या कैलकुलेशन एक बार करके देखोगे तो हो जाएगा। अब यार मार्केट किस ओर जा रहा, किस तरफ जा रहा सर? ये जो मूविंग एवरेज है धीरे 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 बढ़ रहा है, तो ये माना जाएगा कि बुल मार्केट है, बुलिश है और इन्वेस्टर को लॉन्ग पोजीशन लेना चाहिए।
ठीक है, बस इतना ही है मूविंग एवरेज। और दुख की बात है कि अगर ये छोड़ के चले गए ना और आठ नंबर का आ गया तो दिक्कत बन जाएगी, इसलिए प्लीज़ करके चले जाना, बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं। ठीक है सर। दूसरा मुझे डिस्कस करना था एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस। डिटेल में डिस्कशन किया था, बहुत कुछ लिखवाया था, अभी काम की चीज़ है। एफिशिएंट मार्केट क्या होता था सर? एफिशिएंट मार्केट का मतलब यार हम अनुमान नहीं लगा सकते कि मार्केट किस ओर जा रहा है। This is efficient market, किस तरफ जा रहा है। उसमें भी तीन थे, स्ट्रॉन्ग, सेमी स्ट्रॉन्ग, वीक। मैं बात करूंगा weak form of efficient market. Okay sir, इसमें क्या होता था सर? आप एफिशिएंट मार्केट, मैंने क्या बोला कि आप पता ही नहीं लगा सकते कि किस तरफ मार्केट जा रहा, परफेक्ट कंपटीशन चल रहा है, कोई भी नहीं पता सकता कि यार मार्केट बढ़ेगा कि कम होगा। अब यार ऐसा है कि चार्ट दिया हुआ, कुछ प्राइस दिए हुए हैं और उन चार्ट्स को देखकर टेक्निकल एनालिसिस को यूज करके अगर आप पता लगा लोगे कि ये मार्केट किस तरफ जा रहा है, तो ऐसा मार्केट इनएफिशिएंट। और सर अगर हम पत, हमने चार्ट देखा पर चार्ट में रैंडमली लिखा हुआ, कभी प्राइस कम हुआ कभी ज्यादा हुआ, मतलब आने वाले दिनों में मार्केट क्या होने वाला हमको नहीं मालूम, तो ऐसा एफिशिएंट मार्केट है, पर ऐसा market weak form of efficient market है। फिर से बोलूं, बात समझ में आ गई? यस। अगर चार्ट देखकर पता ही नहीं लगा पा रहे हो, सिर्फ चार्ट देखकर, सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस को यूज कर रहे हो और पता नहीं लग पा रहा कि मार्केट क्या है, तो हमने कहा हाँ जी ये एफिशिएंट मार्केट है। हालांकि ये पूरी तरह से एफिशिएंट नहीं है, ये वीक फॉर्म है। इसके अलावा भी और तरीके हो सकते हैं पता लगाने के, पर चार्ट देखकर पता नहीं लगा पा रहे हो तो ऐसा मार्केट एफिशिएंट है। तो इसको एफिशिएंट मार्केट है, weak form of efficient market है कि नहीं है, इसको पता करने के दो तरीके हैं। एक तो है हमारा रन टेस्ट, तो मैं बात करूंगा किसकी, रन टेस्ट आ सकता है, उसके लिए क्वेश्चन उठाया मैंने। अब ध्यान से समझना, कॉन्सेप्ट क्वेश्चन के साथ साथ समझाते हुए जा रहा हूं। क्लोजिंग प्राइस दिया हुआ है बहुत दिनों का, yes, you are required to test the, बताना है कि वीक फॉर्म और एफिशिएंट मार्केट है कि नहीं है। आपको रन टेस्ट को यूज करना है। आप पाँच परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंट पर चेक करना और ten percent level of significant पे चेक करना, और ये टेबल का टी का वैल्यू दिया हुआ है। ठीक है सर। सर पहला काम क्या होगा? पहला काम आप पिछला प्राइस से ये वाला प्राइस देखो कि बढ़ रहा है कि कम हो रहा है। अगर कम हो रहा है तो आप साइन लगा दीजिए माइनस का। फिर देखो सर ये और कम हो रहा है, दो टू सेवन एट जीरो से टू, सर ये बढ़ रहा है तो साइन लगा दीजिए प्लस का। इस तरह से आप माइनस प्लस माइनस प्लस का साइन लगा दोगे। सर बढ़ रहा है तो प्लस प्लस प्लस, और फिर कम होगा तो माइनस। ठीक है, तो वही मैंने यहाँ काम किया, मैंने माइनस का साइन लगाया, फिर प्लस का लगाया, फिर कम हुआ होगा तो माइनस का लगाया। ठीक है, पहला काम है कि आप साइन लगा दीजिए। सर ये काम तो हो गया।
अब आगे क्या करना है, आगे आप देखो कि साइन चेंज हुआ है, यहाँ एक बार साइन चेंज हुआ तो इसको आपने रन काउंट किया वन, फिर सर प्लस से माइनस हुआ तो इसको रन काउंट किया टू। जैसे ही साइन चेंज होता है तो आपने काउंट किया, इसको बोला जाता है रन। रन का मतलब नंबर ऑफ रन्स का मतलब कि साइन कितने बार चेंज हुआ, उसको हम बोल रहे हैं रन। ठीक है सर, यहाँ तक बात समझ में आती। टोटल मिलाकर अगर देखोगे तो यहाँ कितना रन हो गया, आठ रन हो गया। मैं कॉन्सेप्ट पे जा रहा हूँ सर, आठ रन हो गए। सवाल है कि रन ज़्यादा होना चाहिए कि कम होना चाहिए, आप खुद सोच कर देखो। अगर minus plus minus plus minus बार बार साइन चेंज हो रहा, पहले माइनस हुआ फिर प्लस हुआ फिर माइनस हुआ फिर प्लस हुआ, तो इसमें नंबर ऑफ रन्स क्या आएंगे सर? नंबर ऑफ रन्स आएंगे ज़्यादा, तो आप पता लगा लोगे। आपको मालूम है कि माइनस के बाद सीधा प्लस होता है, तो जैसे ही प्राइस कम होगा तो अगली, अगले दिन क्या होगा, बढ़ेगा, तो आप पता लगा रहे हो। प्लस हुआ तो अगला दिन क्या होगा। अगर नंबर ऑफ रन्स ज्यादा है तो आप पता लगा लोगे कि मार्केट किधर जा रहा है। तो नंबर ऑफ रन्स ज्यादा नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब बात करते हैं अगर साइन बहुत कम चेंज हुआ, मतलब एक बार प्लस होने के बाद प्लस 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 ही होता है और एक बार माइनस होने के बाद माइनस माइनस, मतलब नंबर ऑफ रन्स बहुत कम आएंगे सर, बहुत कम, तो भी ऐसा मार्केट एफिशिएंट मार्केट नहीं है सर। क्यों? क्योंकि आप पता लगा पा रहे हो कि एक बार प्लस होता है ना तो जबरदस्त प्लस होता है और एक बार माइनस होता है तो जबरदस्त माइनस होता है। It means एक बार माइनस के बाद जैसे ही अगले दिन प्लस हुआ ना तो खरीद लो शेयर, क्योंकि अगले दिन, अगले दो चार दिन तक वो प्लस ही होगा, बढ़ेगा ही बढ़ेगा, पता लगा रहे हो। It means runs कितने होना चाहिए, ना तो ज्यादा ना तो कम, एवरेज होना चाहिए। और हमें ये देखना है कि ये जो आठ दिखा है ये एवरेज है कि नहीं। ठीक है, अब हमें क्या सीखना पड़ेगा, एवरेज रन कैसे निकाला जाता है। तो उसके लिए सबसे पहले कुछ फॉर्मूला है। तो सबसे पहले हमें नंबर ऑफ प्लस काउंट करना पड़ेगा, एक दो तीन चार पाँच, इस तरह से नंबर ऑफ, उसको हम नाम देंगे एन वन। और फिर नंबर ऑफ माइनस को भी काउंट करना पड़ेगा, नंबर ऑफ माइनस, तो सर उसको नाम क्या देंगे हम, एन टू। यहाँ तक काम हो गया। अभी बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट में मत जाओ दोस्तों, अभी सिर्फ कैसे करना है इस पे जाओ। ठीक है सर, एन वन हो गया, एन टू हो गया। अब हमें एवरेज रन निकालना पड़ेगा और एवरेज रन का ये फॉर्मूला है, ये म्यू, म्यू का मतलब average, two N one N two N one plus N two plus one. Sir ये फॉर्मूला याद करना पड़ेगा। तो हमने टू इंटू ग्यारह एन वन था, एन टू था, और इसको हमने किया तो एवरेज रन आ गया टेन पॉइंट टू सिक्स। हमने कहा एवरेज कितना होना चाहिए, ये कम ये ज़्यादा, एवरेज कितना होना चाहिए, एवरेज होना चाहिए टेन पॉइंट टू सिक्स, जबकि एवरेज कितना है आठ। तो ऐसा मार्केट एफिशिएंट मार्केट नहीं होगा। ए, इतना होना चाहिए रन, टेन पॉइंट टू सिक्स होना चाहिए, पर यहाँ, यहाँ तो रन कुछ और ही है। तो अब समझना आगे।
बोले 10.26 फिक्स तो आ ही नहीं सकता कभी भी, तो प्लीज थोड़ा सा रेंज तो दे दो। बात समझना, मेरी बात समझो कि मतलब यार थोड़ा सा एवरेज तो हमको मालूम है, पर थोड़ा सा, थोड़ा सा रेंज दे दिया जाए, 10.26 के आसपास भी चलेगा क्या? बोले हाँ। इट मीन्स मैं कहता हूं कि अगर 10.26 के आसपास, इसके लिए मैं क्या कर रहा हूं, इसके लिए मैं कह रहा हूं कि क्यों ना स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला जाए। फिर से समझना, मैंने क्या निकाला, average run, average run sir हमको निकालना आ गया। अब मुझे निकालना स्टैंडर्ड डेविएशन, धीरे से बात समझ में आ गई, और मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला। आईसीएआई ने ये फॉर्मूला यूज किया जो मुझे कभी याद नहीं होगा, सिंपल सा मेरा दूसरा फॉर्मूला इसी से डिराइव होके ये बना है, mu minus one average minus two divided by N one plus N two minus one. तो इसकी मदद से मैंने स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला 2.06। ठीक है, अब 2.06 का मतलब अभी मैं समझा देता हूँ। ये लो भाई, वैसे तो कितना आया था 10.26 एवरेज, मैंने कहा थोड़ा सा ज़्यादा, थोड़ा इस रेंज में तो दे दो, तो बोले 2.06 चल जाएगा। 10.26, 10.26 है ना यार एवरेज, प्लस 2.06, तो सर 12.32 आया, और 10.26 माइनस 2.06, 8.2 आया। अब समझना, अगर रन इनके बीच में है, एवरेज एग्जैक्टली ये आएगा तो जरूरी नहीं है, पर इसके बीच में भी होगा तो भी हम मानेंगे कि एफिशिएंट मार्केट है, हम मानेंगे कि वो एवरेज ही है करके। बात समझ में आ रही? इसलिए स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना जरूरी, ठीक है। एक हमको अपर लिमिट निकालना है, एक हमको लोअर लिमिट निकालना है। यहाँ तक ठीक। पिक्चर अभी खत्म नहीं हुई दोस्तों, अब और दिक्कत है। अपर लिमिट का, अपर रेंज का या अपर लिमिट का फॉर्मूला है एवरेज, ठीक है सर, प्लस सर आपने तो स्टैंडर्ड डेविएशन करवाया था, यस, पर उसमें कुछ टी से मल्टीप्लाई करना है। यस सर, ये टी क्या होता है, डिग्री ऑफ फ्रीडम है, वो लेवल ऑफ सिग्निफिकेंट है, वो समझ में नहीं आएगा। और लोअर लिमिट क्या होगी, एवरेज, सर आपने तो सीधा स्टैंडर्ड डेविएशन माइनस किया था, बस मल्टीप्लाई किससे करना है, टी से। और डिपेंड किस पे करता है, लेवल ऑफ सिग्निफिकेंट बताएगा क्वेश्चन, और डिग्री ऑफ फ्रीडम। अब डिग्री ऑफ फ्रीडम कैसे निकाला जाता है, N one plus N two minus one, तो कितना आ गया 18, ये याद करना पड़ेगा। अब देखो 18 डिग्री ऑफ फ्रीडम, अब क्वेश्चन देखो सर, क्वेश्चन में 18 डिग्री ऑफ फ्रीडिंग, फ्रीडम पर 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंट पर टी का वैल्यू दिया है 2.101, तो 5% लेवल ऑफ सिग्निफिकेंट पर हम अपर लिमिट और लोअर लिमिट निकाल रहे हैं।
ये निकाला हमने, पाँच परसेंट पे अपर लिमिट निकाला, अपर लिमिट तो टेन पॉइंट टू सिक्स एवरेज था, स्टैंडर्ड डेविएशन है, और पाँच परसेंट पर टी का वैल्यू था टू पॉइंट वन जीरो, तो ये आ गए अपर लिमिट और ये आ गए लोअर लिमिट। और फिर हम वही वाला चार्ट बना रहे हैं, अगर देखोगे तो यस, ये है टेन, ये है अपर लिमिट, ये है लोअर लिमिट। क्या जो एवरेज जो रन आया था एक्चुअल में, क्या वो इसके बीच में है? यस, तो ऐसा market weak form of efficient market है। ऐसे चेक किस पे करेंगे, दस परसेंट लेवल ऑफ सिग्निफिकेंट में, जिसमें टी की वैल्यू दिया रहेगा। फिर से अपर लिमिट निकाला और लोअर लिमिट निकाला, और क्या इसी के बीच में आठ आ रहा है? हाँ, तो ऐसा मार्केट एफिशिएंट मार्केट है। That's it. Sir मुश्किल है ये तो, मुश्किल तो है, पर अगर कर लोगे और आ गए एग्जाम में तो कम से कम यार, हालांकि कॉन्सेप्ट मैंने बहुत डिटेल में समझा रखा है आपको, प्लस माइनस वाली सारी चीज़ें, यहाँ तक बात समझ में आ गई। एक रन टेस्ट आपको करना है। दूसरा auto correlation test. Sir auto correlation test क्या होता है भाई? देखो, टोटल मैंने दस दिन का प्राइस निकाला, उसको पाँच पाँच दिन में डिवाइड कर दिया, और पहले पांच दिन का दूसरे पांच दिन से मैं कोरिलेशन निकाल रहा हूं। अगर ये कोरिलेशन पॉजिटिव आया तो इसका मतलब है यार अगर पहले पांच दिन का बढ़ा तो दूसरे पांच दिन का भी बढ़ता, पॉजिटिव कोरिलेशन है। तो सर पता लगा लेंगे यार अगले पांच दिन का बढ़ा तो उसके पांच दिन वाला भी बढ़ना ही है, पॉजिटिव कोरिलेशन है। एक पीरियड का एवरेज निकाला तो वो बढ़ रहा है तो अगला भी बढ़ेगा, कोरिलेशन। सर कोरिलेशन अगर नेगेटिव है तो एक का बढ़ता, एक पीरियड का बढ़ता है तो अगले पांच दिन का कम होता है मार्केट, पहले पांच दिन का बढ़ेगा तो अगले पांच दिन का नेगेटिव कोरिलेशन है तो भी बात नहीं बनेगी। कोरिलेशन दो पीरियड के बीच में क्या होना चाहिए, जीरो। तो मैं जीरो निकालने की कोशिश करूंगा, एग्जाम्पल से समझाता हूं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी दिखाई दे रहा है और इसमें टोटल मिलाकर कितने दिन का प्राइस दिया, बीस दिन का। तो उसको मैंने डिवाइड कर दिया दस दिन है, दस दिन दस दिन हमारे लिए ओपन हाई लो कोई काम का नहीं, हमारे लिए क्लोजिंग है। और इसमें मैं चेंज निकाल रहा हूँ, बढ़ रहा कि कम हो रहा है। तो सर दस दिन का है तो टोटल मिलाकर नाइन डेज का चेंज निकलेगा। यहाँ से यहाँ तक कितना रुपया, यहाँ से यहाँ तक कितना रुपया, यहाँ से यहाँ तक कितना रुपया, और वो मैंने यहाँ निकाल कर रख दिया। प्राइस, प्राइस निकाला, परसेंटेज नहीं निकाला, प्राइस। और फिर मैं ऐसी वाई मतलब ये वाला निकाला, इसका फिर से डिफरेंस निकाला और फिर उसको मैंने वाई मान के यहाँ लिख दिया। मतलब सर ये पहले नौ दिन है और ये दूसरे नौ दिन है, और इन दोनों के बीच का मैं कोरिलेशन निकालूंगा। कोरिलेशन मेरे पास नहीं है। अगर कोरिलेशन जीरो है तो मैं कहूँगा ये एफिशिएंट मार्केट है। अगर कोरिलेशन जीरो नहीं है तो ये एफिशिएंट मार्केट, कोरिलेशन जीरो नहीं है, कोरिलेशन पॉजिटिव है या कोरिलेशन नेगेटिव है, तो आप पता लगा पा रहे हो। अगर आप पता लगा पा रहे हो तो ये मार्केट पता लगा पा रहे तो इनएफिशिएंट है। और सर अगर हम पता नहीं लगा पा रहे तो हम कहेंगे एफिशिएंट है पर वीक फॉर्म है, अभी बहुत सारी चीजें हम देख नहीं रहे हैं। ठीक है सर, तो मेरे ख्याल से ये दोनों क्वेश्चन आपको करना चाहिए। ठीक है, हालाँकि मैंने कोरिलेशन में बोला कि नहीं यार एग्जैक्टली जीरो तो नहीं आता, थोड़ा प्लस माइनस चलेगा, पर ये मेरा विचार है। ओके, एमसीक्यूज डला हुआ है इन पर, एफिशिएंट मार्केट हाइपोथेसिस का एमसीक्यूज भी आया हुआ, तो प्लीज़ इसको करके चले जाना। हालाँकि ये टेक्निकल चीज़ है, ऐसे समझ में नहीं आती, पर जितना हो सकता कम समय में मैंने समझाने की कोशिश किया। बीस मिनट बर्बाद हो चुका है इस चक्कर में। Thank you so much. तो ये टॉपिक ख़त्म करते हैं और एक थोड़ा सा वार का क्वेश्चन देख लेते हैं, वार वैल्यू एट रिस्क, और फिर ख़त्म करेंगे। जाते जाते वो भी देख ले तो ज़्यादा अच्छा है। चलो जी, बात करते हैं Risk Management की। न्यूमेरिकल पार्ट है, थियरी पार्ट है। थियरी हम कौन से दिन डिस्कस करेंगे सर? थियरी आ जाएगा कल, हालाँकि इसको आपको चार मई को देखना है। न्यूमेरिकल इंपॉर्टेंट है और यहाँ हम रिस्क को मेजरमेंट कर रहे हैं, जिसको हम वार बोलते हैं। सर इसमें निकालते हैं क्या? इसमें हम ये निकालते हैं यार कि एक दिन के लिए हम शेयर मार्केट में पैसा लगाए तो चांसेस ढूंढते हैं कि यार हमारा 99 या एक परसेंट चांस है कितना लॉस हो सकता है। हम वो लॉस निकालने की मैक्सिमम कितना लॉस हो सकता है, 99% कॉन्फिडेंस लेवल पे मैक्सिमम एक दिन में कितना लॉस हो सकता है, मैक्सिमम, उससे ज़्यादा नहीं, उससे ज़्यादा भी हो सकता है, पर 99% कॉन्फिडेंस लेवल पे ये सब पूछता है। ठीक है सर, बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट पे मैं नहीं जाऊंगा। ओके, तो वार क्या है? मैक्सिमम पॉसिबल लॉस कितना हो सकता है एक certain level of confidence level पे। दो तीन मेथड है हमारे काम की है, हिस्टोरिकल सिमुलेशन मेथड है, मोंटे कार्लो है, हमारे काम का है वेरिएंस कोवेरिएंस मेथड या डेल्टा नॉर्मल मेथड बोलते हैं। वार निकालने का फॉर्मूला है इन्वेस्टमेंट का अमाउंट, स्टैंडर्ड डेविएशन और जेड। जेड क्या है सर? यही तो जेड है, this is normal distribution table, Z table बोलते हैं। सीधा क्वेश्चन पे आते तब बात समझ में आएगी। सुनना क्वेश्चन ध्यान से समझना मेरे। इन्वेस्टमेंट कितना का करना है हमको सर? पाँच लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं। एक दिन में डेविएशन कितना है? तीन परसेंट। तो आपको एक दिन में मैक्सिमम कितना लॉस हो सकता है 99% कॉन्फिडेंस लेवल पर? तो देखा जाए तो पाँच लाख इंटू थ्री परसेंट, तो मैक्सिमम एक दिन का डेविएशन कितना हो सकता है? पंद्रह हजार रुपए का लॉस हो सकता है सर। लेकिन मल्टीप्लाई जेड से करना पड़ेगा क्योंकि आप 99% कॉन्फिडेंस लेवल की बात कर रहे हो और 99% पे जेड का वैल्यू है 2.33 और 95% पे 1.65, ये आपको याद रखना पड़ सकता है। तो एक दिन में मैक्सिमम कितना लॉस हो सकता है अगर हम पाँच लाख रुपए लगाए तो? तो सर लॉस हो सकता है चौंतीस हजार नौ सौ पचास रुपये।
एक दिन में डेविएशन हो सकता है पंद्रह हजार, जेड से आपको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और जेड का वैल्यू आपको याद रखना पड़ेगा। बहुत, मैं फिर से बोल रहा हूँ, कॉन्सेप्ट में ज़्यादा घुसने की कोशिश मत करो, टाइम ज़्यादा लगे, ठीक है सर। ओके, ये वाला एग्जाम्पल अच्छा है, प्लीज़ अच्छे से करना इस एग्जाम्पल को। सर कितना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हो? तीन लाख। एक दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन कितना है? दो परसेंट। मतलब एक दिन में कितना डेविएट हो सकता है सर? तीन लाख का दो परसेंट, सर छः हज़ार रुपये का डेविएशन हो सकता है, छः हज़ार रुपये का डेविएशन हो सकता है। 99% कॉन्फिडेंस लेवल पे वन डे वार निकालो तो 99 पे आपको मालूम है क्या वैल्यू आता है, 2.33। वन डे वार निकल जाएगा, तीन लाख इंटू दो परसेंट इंटू टू पॉइंट थ्री three. अब बोल रहा है टेन डेज वार निकालो, तो भाई दो तरीके हैं। पहला वाला तरीका मैं यूज ही नहीं कर रहा हूँ, मोर स्टडी मोर कंफ्यूजन। अब यार दस दिन का मुझे स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है रुपीज में, निकल सकता है कि यस सर छः हज़ार रुपये है एक दिन का, तो स्क्वायर रूट ये होता, मतलब स्टैंडर्ड डेविएशन का प्रॉपर्टी है ये, इस तरह से पीरियोडिकल स्टैंडर्ड डेविएशन निकलता है, ये बीएसएम में भी पढ़ा हुआ है। तो छः हज़ार है एक दिन का, तो दस दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लीजिए, और दस दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन आ गया अठारह हज़ार नौ सौ चौहत्तर, और उसको मल्टीप्लाई किससे कर दीजिए, जेड से कर दीजिए, और जेड तो मालूम है, तो ये टेन डेज बाद निकल गया कि यार अगर हम तीन लाख रुपए आज लगाए तो 99% कॉन्फिडेंस लेवल पर 10 दिन में मैक्सिमम पॉसिबल लॉस 44209 हो सकता है। ठीक है, एक एग्जांपल और करते हैं, एग्जांपल से ही समझ में आएगा। पाँच लाख रुपया लगाना चाहते हैं सर इन्वेस्टमेंट, स्टैंडर्ड डेविएशन पंद्रह परसेंट पर एनम है, पर एनम, ये अब साल भर का है, एक साल में कितना दिन होता है? वैसे तो सर तीन सौ पैंसठ दिन होता है, मार्केट कितने दिन खुलता है? तो वैसे 252 डेज हालांकि इंस्टीट्यूट देगा पर नहीं दिया तो आप 252 डेज ले सकते हैं, 250 दिन दिया रहता है कभी कभी बुक में, तो सर ठीक है ओके। और अब 99% नहीं बोला, अब बोला 95% कॉन्फिडेंस लेवल पे वन डे वार निकालिए, टेन डेज वार निकालिए, ओके। और वन डे वार और 95% पे वैल्यू क्या था, 1.65। अब ध्यान से समझना मेरे वार कैसे निकलेगा। सर सबसे पहले हमारा साल भर का स्टैंडर्ड डेविएशन निकल सकता है कि सर पाँच लाख का पंद्रह परसेंट पचहत्तर हज़ार रुपये साल भर का स्टैंडर्ड डेविएशन। मुझे कब का निकालना, एक दिन का, तो ये है साल भर का, तो divided by one divided by ये कितने दिन का है सर दो सौ बावन, तो यहाँ टू फिफ्टी टू कर दिया। बात समझ में आ गई। तो ये एक दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकल गया। अब क्या बोला है सर वन डे वार, तो ये स्टैंडर्ड डेविएशन है, ओके सर, और इसको 1.65 से मल्टीप्लाई करूंगा। अब फिर क्या बोलेगा टेन डेज वार, तो एक दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन हमको मालूम है, तो दस दिन का हम निकाल ही सकते हैं, या तो ऐसे निकाल देते या यहाँ टेन बाई डी कैसे भी कर लो, तो ये निकल गया और इसको मल्टीप्लाई 1.65 से कर लो, सिंपल है ओके।
ये एग्जाम्पल इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये आईसीएआई के AFM में डला हुआ था एग्जाम्पल, एक बार देख ले क्या। यस सर। सर इन्वेस्टमेंट करना 200 लाख, 2% पर डे दे रखा, तो एक दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन सर 200 इंटू दो परसेंट सर 4 लाख। एक साल में 252 डेज लेना है। 99% पे कौन सा फैक्टर आया सर? 2.33, वन डे वार, तो 4 इंटू 2.33 वन डे वार निकल गया। 10 डेज वार, तो आप 10 दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाल लेंगे। 4 लाख है एक दिन का, तो 10 दिन का कितना सर? 12.65, और 12.65 को 2.33 से मल्टीप्लाई, तो मैक्सिमम 10 दिन में लॉस कितना हो सकता है? 29.47। ठीक है, ओके सर, चले आगे। क्वेश्चन नंबर 1, बोले पोर्टफोलियो है 200 लाख, अ, लगाया है एक्स वाई जेड में और 200 लाख लगाया है ए बी सी में। ठीक है, डेली स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है 1%, पोर्टफोलियो टोटल मिलाकर कितने का है? 400 लाख, और कोएफिशिएंट ऑफ वेरिएशन कितना दिया है? 0.3, और आपको निकालना है 10 डेज 99, मतलब 2.33 तो हमको पता है, और किसका निकालना? पोर्टफोलियो का निकालना है। तो सर सबसे पहले पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन चाहिए। यस, 1% किसका स्टैंडर्ड डेविएशन है सर? ये हर दोनों का, इसका भी 1% स्टैंडर्ड डेविएशन और इसका भी 1%, और वेट कितना है? 50-50। तो मैंने वही किया, 1 स्क्वायर, सर पोर्टफोलियो का स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला, ये आया। ठीक है सर, और मुझे 1 डे बार, पहले स्टैंडर्ड डेविएशन निकला और पोर्टफोलियो कितने का है? 400 लाख का, तो 1 डे का स्टैंडर्ड डेविएशन निकल गया। मांगा क्या है? 10 डेज बार, तो मैंने 10 दिन का फिर स्टैंडर्ड डेविएशन निकाला और 2.33 से मल्टीप्लाई कर दिया। बहुत ही सिंपल। क्वेश्चन नंबर 3 एग्जाम में आया हुआ था, बच्चों के होश उड़ गए। पढ़ते हैं, बोले ट्यूसडे मॉर्निंग को बैंक स्टेटमेंट से पता लगा कि 7 लाख रुपए भैया हमारे बैंक अकाउंट में है, हालांकि उसमें से मिनिमम हमको 1000 रुपये, और ये बैंक अकाउंट में हमारे पास 4 दिन के लिए अवेलेबल है। मैं फटाफट से पढ़ा हूँ, मेरा पढ़ा हुआ आप पढ़ लेना। ये 7 लाख रुपए 4 दिन के लिए अवेलेबल है, लेकिन 1000 रुपये आपको मिनिमम बैंक में रखना पड़ेगा। मतलब सर हम 6,99,000 का यूज कर सकते हैं बिल्कुल। तो वो बोल रहा है कि 4 दिन में मैक्सिमम 6,99,000 डूब जाए तो डूब जाए। तो बताइए हम इन्वेस्टमेंट कितने का कर सकते हैं? हम 6,99,000 रुपए डुबाने को तैयार है, उससे ज्यादा नहीं। तो बताओ इन्वेस्टमेंट कितना कर सकते हैं? मतलब सर इसने 4 डे वार दे दिया है, 4 डेज वार दे दिया है आपको, ठीक है, और पूछ रहा है कि कितना पैसा लगाना है, ठीक है, और daily standard deviation 1.5% per day daily का स्टैंडर्ड डेविएशन दे रखा है।
99% कॉन्फिडेंस लेवल पर 2.33 वैल्यू आता है, इसमें कोई शक की बात नहीं, हालांकि टेबल भी दे दिया उसने। ठीक है, हमारे पास अवेलेबल कितना है स्टॉक, पैसा छः लाख निन्यानवे हज़ार में खेल सकते हैं। और ये कितने दिन के लिए, फोर डे के लिए। तो क्या हमको फोर डे वार पता है? यस, six lakh ninety nine thousand. और ये कैसे निकलता sir, four day standard deviation into two point three three. तो इसकी मदद से हमारा चार दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकल जाएगा तीन लाख। जब चार दिन का स्टैंडर्ड डेविएशन निकल गया तो एक दिन का तो निकल ही सकता है एक लाख पचास हज़ार, और एक लाख पचास हज़ार परसेंटेज में है वन पॉइंट फाइव परसेंट। तो बोलो कितना सर मैक्सिमम पॉसिबल इन्वेस्टमेंट हम सौ लाख का कर सकते हैं। ठीक है, सिंपल है, आएगा कि नहीं आएगा मुझे नहीं मालूम, पर एक आइडिया हो जाए कि यार आ गए तो हम करने को तैयार हैं। Thank you so much. तो ये आज का काम हो गया। हम तीन टॉपिक आपको रिवीजन करना पड़ेगा खुद से, सिक्योरिटी वैल्यूएशन और बिजनेस वैल्यूएशन मतलब कॉर्पोरेट वैल्यूएशन और मर्जर। मैं थियरी अपलोड करूंगा, दो घंटे वाला जो पुराना वाला है वो तो अपलोड करूंगा, और साथ में जितना अमेंडमेंट आया है वो थियरी अपलोड होगा। और साथ में बच्चों ने कहा कि सर डेरिवेटिव में जो थियरी वो भी अपलोड कर देना, और मुझे अमेंडमेंट जो रियल ऑप्शन है उसके तीन ही क्वेश्चन है, तो बच्चों ने कहा सर वो भी अपलोड कर देना, वो मेरी जिम्मेदारी, वो कल हो जाएगा। अभी ये हम यहाँ ख़त्म कर रहे हैं क्लास को, ठीक है। बाकी तीन चैप्टर आप देखो भाई जल्दी से। Thank you.